नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? Very good morning to all of you. दोस्तों, कल हमने बात की थी बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हमने पढ़ना शुरू किया था। तो कल हमने बिल्कुल बेसिक से बेसिक बातें जो हैं वो पढ़ना शुरू किया था, बेसिक बातें जानी थी, सब्जेक्ट के बारे में पढ़ा आपने। फिर उसके बाद हमने नेशनल बिल्डिंग कोड के बारे में दोस्तों जो है इंट्रोडक्शन वो लिया। उसके बाद एक बिल्डिंग के क्या क्या कंपोनेंट होते हैं उनके बारे में हमने पढ़ा। अब आज बात करेंगे दोस्तों हम ये जो बिल्डिंग के कंपोनेंट है इन्हीं के बारे में। देखिए, आज बात करेंगे दोस्तों, कल हमने बात कर ली थी बिल्डिंग जो है उसके क्या क्या कंपोनेंट है, क्या क्या उसके पार्ट्स हैं। अब एक एक करके नीचे से शुरू करेंगे। नीचे से जो बिल्डिंग के कंपोनेंट, सबसे पहले बात करेंगे सब स्ट्रक्चर के, उसके कंस्ट्रक्शन की, फिर उसके बाद सुपर स्ट्रक्चर की हम बात करेंगे। तो आज बात करेंगे दोस्तों जो ग्राउंड के नीचे के जो स्ट्रक्चर्स हैं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे हम यहाँ पर। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में और जो आपके बाकी सिविल के सब्जेक्ट है उनमें अंतर क्या है। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में हम जब बात करते हैं, जैसे आप, आप बात कर रहे हैं बिल्डिंग की, तो बिल्डिंग में क्या क्या कंपोनेंट है, Foundation किसे कहते हैं, तो आप Foundation है, Foundation के टाइप्स पढ़ लेंगे, लेकिन उस Foundation की डिजाइनिंग कैसे होगी, उस Foundation में जो कंक्रीट यूज होगी, स्टील जो यूज होगा, या फिर बियरिंग कैपेसिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे उस सॉइल की जहां पर आप Foundation बना रहे हैं, वो सारा अलग अलग जो सब्जेक्ट्स हैं उनके अंदर आ जाता है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं टाइप्स क्या होते हैं, उसका एक ओवरव्यू लेते हैं, हम समझते हैं कि हाँ वो है क्या चीज। तो उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे आज बात करने वाले हैं कुछ स्ट्रक्चर्स की, और पर्टिकुलरली हम बात करेंगे सब स्ट्रक्चर वालों की। तो ये हमारा इलेवेंथ सेशन है, ये जो सीरीज हमने शुरू की है जिसमें Civil Engineering हम बिल्कुल बेसिक से पढ़ रहे हैं। कंप्लीट कोर्स जो चल रहा है हमारा Monday to Friday civil 101 YouTube channel पर 9 AM। Objective practice session इसी क्लास का शाम को 8 बजे होगा आपका अनअकैडमी की ऐप के ऊपर, और उस फ्री सेशन को देखने के लिए आप अनलॉक कोड या इनवाइट कोड यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन। साथ ही साथ में दोस्तों शाम को 10 बजे हमारी वाईफाई स्टडी चैनल के ऊपर क्लास होती है शाम को 10 PM, जिसके अंदर हम मेंस के क्वेश्चन करते हैं, ईएससी के या एसएससी के जो मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए होते हैं वो हम अभी सॉल्व कर रहे हैं। वीकली कंप्लीट टेस्ट हर सैटरडे सुबह 9 बजे होता है हमारा। तो ये ओवरऑल स्केड्यूल है, I hope आपको पता होगा, जो नए दोस्त हैं उनको एक बार फटाफट बता दिया। साथ ही साथ में दोस्तों अनअकैडमी के ऊपर अभी सर्वेइंग के जो सेशंस हैं वो चल रहे हैं अनअकैडमी के जो सब्सक्रिप्शन मॉडल के ऊपर। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, अनअकैडमी पे सर्च करना है, मेरी प्रोफाइल सर्च कर सकते हैं आप Sandeep Jyani नाम से, और जैसे ही आप प्रोफाइल सर्च करेंगे वहां पे आपको सर्वे का कोर्स दिखाई देगा, और सर्वे का जो कोर्स है उसके ऊपर क्लिक करना है आपको। गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करेंगे, वहां पे आपको गेट सब्सक्रिप्शन का बटन दिखेगा।
और उसके बाद आपसे ड्यूरेशन पूछी जाएगी कितने ड्यूरेशन के लिए आपको सब्सक्रिप्शन चाहिए। ड्यूरेशन सेलेक्ट करने के बाद वहां पे रेफरल कोड का ऑप्शन आएगा, तो वहां पे आप यूज करेंगे संदीप डबल वन, जिससे आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। और साथ ही साथ में कि जिस कैटेगरी का भी आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं उस सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको अनलिमिटेड कोर्सेज आप पढ़ सकते हैं, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल, सब कुछ। चलिए तो शुरू करते हैं दोस्तों। कल हमने बात की थी कि आपके पास मेजरली, मेजरली अगर आप बात करेंगे तो किसी बिल्डिंग को दो तरीके से आप स्ट्रक्चर में उसको डिवाइड कर सकते हो। एक होगा सब स्ट्रक्चर जो ग्राउंड लेवल के नीचे वाला है, एक सुपर स्ट्रक्चर हो जाएगा। और इसको वैसे देखें तो तीन पार्ट्स में आप कह सकते हैं, तीन पार्ट्स में सब स्ट्रक्चर, फिर उसके बाद प्लिंथ, फिर उसके बाद सुपर स्ट्रक्चर। और प्लिंथ जो है वो एक्चुअल में किसका पार्ट है? प्लिंथ सुपर स्ट्रक्चर का ही पार्ट है। प्लिंथ जो है वो सुपर स्ट्रक्चर का ही पार्ट है। तो अब आप इसको चाहे तो ऐसे समझ लीजिए कि एक ये हो गया, दूसरा प्लिंथ हो गया, तीसरा सुपर स्ट्रक्चर ऊपर के कंपोनेंट, तो तीन पार्ट समझ लो। या अगर मोटे तौर पे बात करें तो दो पार्ट्स में समझ सकते हैं, सब स्ट्रक्चर और ग्राउंड लेवल से ऊपर जो हो गया वो सुपर स्ट्रक्चर, उसी के अंदर प्लिंथ जो है उसी का एक कंपोनेंट है। तो बात कर रहे हैं दोस्तों सब स्ट्रक्चर की, ग्राउंड से नीचे का जो स्ट्रक्चर है उसके बारे में बात कर रहे हैं, सब स्ट्रक्चर की हम बात कर रहे हैं। तो सब स्ट्रक्चर के अंदर Foundation आ जाएगा, और जैसा हमने कल डिस्कस किया था कि जो भी पूरी बिल्डिंग का लोड होगा वो अल्टीमेटली लास्ट में Foundation पे आएगा, और ये Foundation जो है ये बाद में सॉइल के अंदर इस लोड को डिस्ट्रीब्यूट करने वाली है। ये लोड जो है सॉइल को वो दे देगी यहां पर आके। तो Foundation जो है उसका फर्म होना, उसका स्ट्रांग होना बहुत ज्यादा जरूरी है। Foundation दो प्रकार से फेल हो सकती है, या तो वो सेटल कर जाए, वो खुद बैठ जाए, सेटल कर जाएगी वो, या फिर वो शीयर में फेल हो जाए। शीयर में फेल होने का मतलब है कोई एक पर्टिकुलर पूरा सॉइल मास जो है वही मूव कर गया, स्लाइड कर गया वो विद रिस्पेक्ट टू अनदर। तो शीयर में फेल हो सकती है या फिर सेटलमेंट में फेल हो सकती है। तो जब हम Soil Mechanics पढ़ते हैं, और Soil Mechanics में भी आगे बाद में हम Foundation Engineering पढ़ते हैं, उसके अंदर हम बात करते हैं इसके फेलियर्स के बारे में और कैसे उसको प्रिवेंट किया जाएगा, कैसे आप उसकी स्ट्रेंथ देखेंगे। ये वो पार्ट है बिल्डिंग का जो ग्राउंड लेवल के नीचे होता है। सब स्ट्रेटा, नीचे का जो स्ट्रेटा है सॉइल के डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है और वहां पर ये लोड ट्रांसफर करता है। All the load is transmitted to soil by foundation. अब बात करते हैं दोस्तों, आपको Foundation अगर बनानी है उसको आप किस तरीके से बनाते हैं। Foundation अगर आप बनाएंगे तो Foundation बनाने से पहले आपको एक रफ स्केच तो बनाना पड़ेगा ग्राउंड के ऊपर। साधारण भाषा में बोले तो एक स्केच बनाएंगे आप, या ग्राउंड के ऊपर आप निशान बना लेंगे कि हाँ कहाँ कहाँ पे आपकी Foundation बनेगी। ऐसा तो है नहीं ना कि अंदाजे से चलो ठीक है यहाँ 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 बना दो, क्योंकि पूरी बिल्डिंग जो आपकी बनने वाली है, जो स्ट्रक्चर आपका बनने वाला है वो उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो बिल्कुल एकदम <clears throat> एक्यूरेसी के साथ और करेक्ट डायमेंशंस के साथ जो है आपकी Foundation बननी चाहिए। तो उसी के लिए हम क्या करते हैं, ग्राउंड के ऊपर जो मार्किंग करते हैं, या आप ये कह लीजिए कि ग्राउंड के ऊपर आपको वो पॉइंट आइडेंटिफाई करना है कि कहां से Foundation बनेगी, उसको आप ट्रेस कर रहे हैं, उसको आप क्या कर रहे हैं, ट्रेस कर रहे हैं। इसीलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं कि ग्राउंड की जो ट्रेसिंग करते हैं, या इसे हम क्या बोलते हैं, लेआउट। तो आप अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में या एग्जाम में या फिर आपको ये टर्म दिखेगी layout of a building is setup या फिर ग्राउंड ट्रेसिंग कर रहे हैं, तो उसका मतलब सिर्फ इतना सा है कि आप वो लाइंस बना रहे हैं, उसके ऊपर मार्क कर रहे हैं ग्राउंड के ऊपर कि हाँ यहाँ पे काम होना है, यहाँ पे Foundation बनेगी आपके यहाँ पर। तो अब इसमें देखिए आप, अगर <clears throat> आपको पता है कि जो आपकी बिल्डिंग बनने वाली है, let us suppose एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, ये आपकी बिल्डिंग है या ये एक कोई रूम बनाना है आपको कोई छोटे से छोटा। तो अब ग्राउंड के ऊपर आप क्या करेंगे, इसकी पहले सेंटर लाइन ड्रॉ कर देंगे कि हाँ इसकी जो दीवारें हैं इनके करस्पॉन्डिंग ये जो सेंटर लाइन आ रही है, इनके बीच से बिल्कुल सेंटर से जो पास कर रही है, ये सेंटर लाइन ड्रॉ कर लेंगे आप पहले। तो सेंटर लाइन ड्रॉ करने के बाद, वैसे तो ये रेक्टेंगुलर है बट थोड़ा सा थ्री डी में दिखाने के लिए मैं आपको ऐसे दिखा रहा हूं। अब आप क्या करोगे, आपको पता है कि Foundation की विड्थ कितनी है, आपको पता है कि Foundation की विड्थ कितनी होगी यहाँ पर, तो इस सेंटर लाइन के रिस्पेक्ट में आप उतने विड्थ जो है मार्क कर लो और फिर उसके बाद यहां से आप क्या कर दो, Foundation की एक्सकेवेशन जो है वो आप शुरू कर सकते हैं। तो इसी ओवरऑल प्रोसेस को हम समझते हैं, इसी ओवरऑल प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप कि ये कैसे हुआ उसके बारे में हम जानेंगे यहाँ पर। तो पर्पस क्या है ग्राउंड ट्रेसिंग का या लेआउट जो बनाने का पर्पस क्या है, ताकि आप अगर आइडेंटिफाई कर लेंगे कि हाँ इस लाइन के अलोंग या इस लाइन के रिस्पेक्ट में, इस लाइन के रेफरेंस में आपको एक्सकेवेशन करना है, तो आपका काम जो है वो एक्यूरेट होगा एकदम बिल्कुल। आप जो बनाना चाहते हैं जैसे स्ट्रक्चर, उसी तरीके से वो स्ट्रक्चर जो है वो प्रोसीड करेगा, बनेगा यहाँ पर। Excavation of foundation starts immediately after this process, क्योंकि इस प्रोसेस के बाद ही स्टार्ट करेंगे तो ये करना जरूरी है। लाइंस और मार्क जो आप बनाते हैं वो गाइड का काम करते हैं, वो आपको रेफरेंस देंगे, वो आपको बताएंगे कि हाँ किस लाइन के अलोंग आपको Foundation जो है वो बनानी है, एक्सकेवेशन करना है, फिर उसके बाद आगे का काम जो है वो शुरू होता है। अब होता क्या है, इसमें इतनी ज्यादा कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल जो भी आपके पास साइट प्लान होता है, साइट प्लान के अंदर आपके पास आसपास की जो डिटेल्स रहती हैं कि हाँ यहाँ से रोड जा रही है, यहाँ पे कोई और बिल्डिंग है, एडजेसेंट कोई हाउस है या नहीं है, तो जो भी डिटेल्स आपको जिस साइट पे आप काम कर रहे हैं उसकी डिटेल्स आपकी रहेगी आपके पास साइट प्लान में। इसके अकॉर्डिंग आपको पता रहेगा कि आपकी प्लॉट की जो बाउंड्री है वो बाउंड्री कितनी है, कहाँ तक आपका खुद का एरिया है और कहाँ से सरकार का या गवर्नमेंट जो, जो एरिया है वो शुरू हो जाता है। तो उसके रेफरेंस से आप यहाँ से ये कह लीजिए बिल्डिंग लाइंस के रेफरेंस में आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपका जहां से कंस्ट्रक्शन होना है, क्योंकि आप ये चीज पहले ऑलरेडी आइडेंटिफाई कर चुके हो, प्लान ड्राइंग सब कुछ बन चुकी है।
अब उसको फील्ड पे आप एग्जीक्यूट करने जा रहे हो, फील्ड पे आप उसको बनाने जा रहे हो, तो यहाँ पे आप रेफरेंस ऑलरेडी प्रेजेंट होता है कि किस लाइन से आपको कितनी दूरी के ऊपर कोई पॉइंट लेना है। सो लेट अस से यहाँ पे जो आपको एग्जांपल दिखा रखा है उसके अंदर हमने 8 मीटर के ऊपर और 6 मीटर के ऊपर हमने यहाँ पे ए और बी दो पॉइंट ले लिया हमने, और ए और बी ये दो जो पॉइंट है, ये दो पॉइंट हम सेंटर लाइन मानेंगे। जैसा मैंने आपको ये बताया कि हम क्या कर देते हैं, ये सेंटर लाइन मान लेते हैं कि ये सेंटर लाइन है, तो हमने यहाँ पे ए पॉइंट और बी पॉइंट को एक रेफरेंस लाइन मान लिया और ये ए बी जो है वो सेंटर लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसकी जो विड्थ होगी वो विड्थ सेंटर लाइन के रिस्पेक्ट में आप कर लीजिए, आधा डिस्टेंस इधर आधा डिस्टेंस इधर, उसके बाद आप आगे का काम प्रोसीड कर सकते हैं। तो सेंटर लाइन जो है उस पे आप वुड की पेग्स होती हैं, ये वुडन पेग होती हैं कुछ इस तरीके से, आपके पास लकड़ी की बनी हुई पेग होती हैं, खूंटी एक तरीके से आप कह सकते हैं, उसको आप लगा देते हैं, जो कि रेफरेंस इसको लगाने के बाद जैसे सेम ऐसी शेप की होती है, इसके ऊपर एक छोटी सी कील लगी होगी, यहाँ पर एक छोटी सी नेल लगी होगी, कील लगी होगी, उस कील से आप धागा बाँध सकते हो, स्ट्रिंग बाँध सकते हो, उससे आप क्या कर सकते हो, धागा बाँध सकते हो। तो आपने क्या किया, जगह जगह के ऊपर यहाँ पर ये जो आपके पास लाइन ए बी थी, इस लाइन ए बी के ऊपर आपने ऐसे स्ट्रिंग्स बना दी ऐसे। ये यहाँ पे क्या किया, पहले तो वुडन पेग लगाई, वुडन पेग के ऊपर नेल लगी हुई थी, कील लगी हुई थी, उससे आपने ऐसे धागे बाँध लिए। तो मतलब आपको क्लियर एक स्ट्रेट लाइन जो है वो वहाँ पे आपको ऑब्जर्व हो रही है, वहाँ पे आपको दिख रही है। तो ए से लेके बी तक कनेक्ट होती हुई इस तरीके से आप क्या कर रहे हैं, और बीच बीच में इंटरमीडिएट डिस्टेंस के ऊपर भी आप क्या कर रहे हैं, वुडन पेग्स यूज कर रहे हैं। Centre line wooden pegs are driven in ground and they project about 25 to 50 mm above the, above the ground. Nails are put on the top of the pegs. तो सिंपल चल रहा है कि ए बी लाइन बनाई आपने और इस ए बी लाइन में जगह जगह पर ऐसे आपने वुडन पेग लगा रखे हैं, उन वुडन पेग के ऊपर आपने कील लगा रखी है, नेल लगा रखी है, जिससे कि आप एक स्ट्रिंग बाँध सकते हैं, धागा बाँध सकते हैं, जो आपको एक स्ट्रेट लाइन जो है उसके बारे में आपको बता रहा है। और आप क्या कर सकते हैं, ये जो आपने सेंटर लाइन वाली जो पेग्स बना रखी हैं, यहाँ पे आपने एक पेग ऐसे लगा रखी है, यहाँ पे एक पेग ऐसे लगा रखी है आपने, इन सेंटर लाइन वाली पेग के अलावा आपको पता है कि ये विड्थ कितनी होने वाली है Foundation की, जो Foundation बनेगी या जो ट्रेंच बनेगा, जो गड्ढा आप बना रहे हैं, ये विड्थ आपको पता है। तो एक पेग यहाँ लगा दो, एक पेग यहाँ लगा दो, तो ये जो साइड्स वाली जो पेग लगा रहे हो वो आपको रेफरेंस ये देगी कि हाँ कहाँ तक आपकी Foundation जो है उसको आपको एक्सकेवेट करना है, खोदना है, कहाँ तक की आप बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो साइड वाली जो पेग्स हैं वो ये बताएँगी Foundation की विड्थ कितनी रहेगी। उसके बाद आपके पास जो है जो भी एक्सकेवेटिंग आप यूज कर रहे हैं, छोटा अगर एक्सकेवेशन करना है तो आप पिकैक्स का जो आप यूज कर सकते हो, अगर बहुत लार्ज स्केल पे आपको अगर एक्सकेवेशन करना है तो आप एक्सकेवेटर जो है या मशीनरी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं यहाँ पर। तो <clears throat> two more pegs are driven at equal distance on either side of center line peg such that distance between them becomes equal to the width of foundation. With the help of these pegs, foundation can be easily traced. Settings, uh, strings are tied to respective pegs and lines are marked with the help of pickaxe.
Lime powder is spread along these lines to make them prominently seen. मतलब चूना आप जो है आपने देखा होगा साइट के ऊपर जहां पे आप देखते हैं तो वो आप स्प्रेड कर देते हैं, जिससे कि आप क्या कर सकते हैं, आपको ये लाइंस जो हैं वो आपको क्लियरली दिखेंगी। पेग लगाई सबसे पहले, उसके ऊपर धागा आपने बांधा तो आपको स्ट्रेट लाइन दिख जाती है। उसके ऊपर आप क्या कर दीजिए, चूना या जो आपके पास जो लाइम होता है वो स्प्रेड कर दीजिए, तो वो आपके पास ग्राउंड पे क्लियरली दिखने लग जाएगा। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, आगे का प्रोसेस अगर आप देखें तो आपको एक ब्रिक बाय एक ब्रिक का पिलर बनाना है। एक ब्रिक ऐसे विड्थ, एक ब्रिक ऐसे विड्थ, आप ये बनाते हैं। बाकी कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। इसका पर्पस क्या है, इसके पर्पस की बात करें तो आपको पिलर बनाना है। यहाँ पे आपकी Foundation बननी थी, ऐसे आपका Foundation ट्रेंच जो है वो जाना था, तो इससे इस सेंटर लाइन से पांच मीटर के डिस्टेंस पे इधर, पांच मीटर के डिस्टेंस के ऊपर इधर, दोनों तरफ आप क्या कर रहे हैं, दोनों तरफ आप पांच मीटर इधर, पांच मीटर इधर आपने मैसनरी पिलर, ये जो ब्रिक से बनाए हुए पिलर हैं ये बना लिए। ये पिलर जो है आप प्लिंथ की हाइट तक, इतनी हाइट तक आप इनको बना सकते हैं। और इनके रेफरेंस से आप क्या कर सकते हैं, इस पिलर के ऊपर प्लास्टर कर दो, आप इस पिलर के ऊपर प्लास्टर कर दो, प्लास्टर के ऊपर मतलब टॉप पे बात कर रहे हैं, तो आप एक इमेजिन कर लीजिए, एक पिलर बनाया आपने यहाँ पर, मैसनरी पिलर बना रखा है और उस पिलर के ऊपर प्लास्टर करके आपने उसमें ग्रूव्स या कट बना दिए, ऐसे कट बना रखे हैं। और इन कट का क्या काम होगा कि इन कट के रेफरेंस में आप फिर से स्ट्रिंग्स बांध सकते हो, धागे जो हैं वो आप बांध सकते हो, जो कि आपको बताएंगे कि इस, इससे आगे इधर एक पिलर बंधा होगा तो उससे आपको एक स्ट्रेट लाइन दिखेगी। यहां से आपके पास फिर आपको एक रेफरेंस मिल जाएगा कि ये जो ग्रूव या कट लगे हुए थे इनके अंदर से आप यहां पर उसको बांध के यहां से ऐसे एक धागा खींच सकते हो, स्ट्रिंग जो है वो आप यहां पर खींच सकते हो। इसके अलावा आपको क्या करना है यहां पर, along the centre line pegs the masonry pillars of section one brick into one brick are constructed. Height of pillar is kept till plinth level. Plinth level तक इनकी हाइट रखते हैं। ऑल पिलर जो हैं उनको सेम लेवल पे रखा जाएगा, एक ही लेवल पे रखेंगे ताकि जो हमारी जो स्ट्रिंग है, जो धागा है, वो इंक्लाइन ना हो जाए या फिर वो मिस अलाइन ना हो जाए, स्ट्रेट रहे वो। तो इसीलिए उनको आप डंपी लेवल से लेवल भी कर सकते हो, आप उनको बराबर कर सकते हो। यहाँ पर इनको पांच पांच मीटर के ऊपर रखने का कारण क्या था, इनको इमीडिएटली यहां यहां क्यों नहीं रखा, ताकि ये बीच में रुकावट ना पैदा करें। जब आप एक्सकेवेशन कर रहे हैं, चाहे मशीन से कर रहे हैं, चाहे आप मैनुअली कर रहे हैं, तो ये बीच में रुकावट ना पैदा करें, दूर रहें ये, इसीलिए आप इनको यूज कर लेते हैं यहाँ पर। तो यही ओवरऑल है कि हाँ इस तरीके से बस यही आप यूज कर सकते हो, पेग का यूज कर सकते हो, मैसनरी पिलर्स का आप यूज कर सकते हो, स्ट्रिंग का यूज करोगे।
सेंटर लाइन आइडेंटिफाई शुरू में जब हो जाएगी उसके बाद सेंटर लाइन के आसपास पेग यूज कर लो, जिनसे आप इसकी विड्थ को डिटरमिन कर लोगे इसकी विड्थ कितनी है। उसके बाद इसकी एक्सकेवेशन जो है वो आप शुरू कर लो। तो ये कहानी शुरू होती है कि कहां से आपका एक्सकेवेशन शुरू हो रहा है। Civil Engineering के बिल्कुल बेसिक से बेसिक बातें पढ़ रहे हैं दोस्तों। आगे जैसे जैसे हम स्टेप बाय स्टेप जाते जाएंगे सारे सब्जेक्ट्स को हम इसी तरीके से कनेक्ट करते जाएंगे। पहले हमने समझा कि बिल्डिंग को बनाने के लिए मटेरियल क्या चाहिए, बिल्डिंग मटेरियल्स के बारे में जाना हमने, फिर कंक्रीट के बारे में हमने जान लिया, फिर उसके बाद हम ये जान रहे हैं कि अब बिल्डिंग के टाइप्स क्या होते हैं वो हमने पढ़ा कल, बिल्डिंग के कॉम्पोनेंट क्या होते हैं वो हमने पढ़ा कल। फिर उसके बाद हम बात कर रहे हैं कि अगर आप बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करना शुरू कर रहे हो तो कहां से शुरू होगा, तो सब स्ट्रक्चर में बात करते हैं। सब स्ट्रक्चर के अंदर सबसे पहले आपको वहां पे एक्सकेवेशन करनी पड़ेगी, Foundation का जो ट्रेंच है, जो गड्ढा बनाना पड़ेगा, उसके बारे में बात कर रहे हैं हम यहां पर। अब <clears throat> अब अगर आपने यहां पर आपने लेआउट बना लिया, लेआउट बनाने के लिए उसके बाद एक्सकेवेशन आपका शुरू हो जाएगा। तो कुछ बातें, एक्सकेवेशन शुरू हो गया, आपने वहां पर सॉइल जो है वो एक्सकेवेट करना, वहां से खोदना शुरू कर दिया, निकालना शुरू कर दिया। अगर आपको बीच बीच में डेप्थ चेक करनी है, अगर आपको बीच बीच में डेप्थ चेक करनी है कि एक्सकेवेशन की डेप्थ जो है वो कितनी रहेगी, तो आप इस्तेमाल कर सकते हो इस तरीके से। आपके पास एक बॉर्निंग रॉड होती है, बॉर्निंग रॉड इसकी डेप्थ आपको पता होगी और हॉरिजॉन्टली ये विड्थ जो है इसको डिटरमिन कर सकते हैं आप, इससे चेक कर सकते हैं अलग अलग प्लेसेस पे आप इसको पुट करके। <clears throat> तो इसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए, इस बॉर्निंग रॉड की लेंथ की अगर हम बात करें तो लेंथ जितना आपका एक्सकेवेशन वाला जो गड्ढा है, जो ट्रेंच आप बना रहे हैं, कुछ इस तरीके से आप अगर थ्री डी में थोड़ा सा देखेंगे यहाँ पर तो आपको पता है कि ये जो बॉर्निंग रॉड आप इंसर्ट कर रहे हो, इस बॉर्निंग रॉड की जो लेंथ होनी चाहिए, ये लेंथ कितनी होनी चाहिए, जितनी इसकी एक्सकेवेशन की डेप्थ है, इस ट्रेंच की, इस गड्ढे की जो डेप्थ है उतनी होनी चाहिए। और अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे विड्थ की, तो वो इसकी विड्थ ऑफ the Foundation के बराबर यहाँ पर हो, तो जिसे आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे, अगर इसके ऊपर ये जो हॉरिजॉन्टल मेंबर लगा हुआ है, ठीक है। तो मेजरली बस इसका अगर बात आए ऑब्जेक्टिव में अगर सवाल आता है तो ऑब्जेक्टिव में आपसे बस मेनली ये पूछा जाता है डेप्थ के लिए क्या यूज करते हैं, तो डेप्थ चेक करने के लिए आप बॉर्निंग रॉड का यूज करते हैं। Boring rod is used for checking the depth. उसके बाद दोस्तों आपने ये देखा होगा प्लम बॉब, आपने देखा होगा, आप अगर कॉलेज में आपने देखा होगा प्लम बॉब क्या काम करता है कि आप मान लीजिए प्लेन टेबल सर्वेइंग, टेबल रख के हम ग्राउंड के ऊपर, फील्ड के ऊपर, वहां पे हम क्या करते हैं, सर्वे करते हैं। तो जो ग्राउंड का पॉइंट है उसको एज it is table के ऊपर जो शीट है उस पर प्लॉट करते हैं हम, तो उसको क्या बोलते हैं वहां पर हम उस पॉइंट को ऊपर प्रोजेक्ट करके लाते हैं, तो सेंटरिंग बोलते हैं हम उसको। तो उसके लिए इस्तेमाल होता है प्लम बॉब का। क्या होता है, एक प्लम्बिंग फॉक होता है। जैसे मान लीजिए ये आपके पास टेबल है, ठीक है, ये टेबल आपने रख रखा है, यहाँ पे ग्राउंड है, ग्राउंड के ऊपर कोई अगर पॉइंट है, इसको आपको इसके ऊपर शीट के ऊपर प्रेजेंट करना है, तो उसके लिए आपके पास यहाँ पर प्लम्बिंग फॉक होता है। एक तरफ तो ऐसे पॉइंटेड एज होती है उसकी, और इसी की वर्टिकल लाइन में आता हुआ ऐसे ये प्लम बॉब लगा होता है इस पे। जो पॉइंट आपको एज it is इस तरीके से ही एक शेप होती है, एक जैसे जो आपका चिमटा होता है वैसे ही होता है ये। तो इसमें क्या रहता है यहाँ पर, जो आपका पॉइंट शीट के ऊपर यहाँ पॉइंट कर रहा है, ये जो शार्प एज है, ये एज जो है ये और प्लम बॉब एक ही वर्टिकल लाइन में रहते हैं, तो जिससे कि आप ग्राउंड के ऊपर जो पॉइंट है उसको एज it is sheet के ऊपर वर्टिकली आप उसको प्लॉट कर सकते हो यहाँ पे आप। तो आप इस्तेमाल करते हो किसका, प्लम बॉब का आप यूज करते हो। सेम यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि जो आपने स्ट्रिंग्स बनाई थी, जो आपने धागे बांधे थे ऐसे, उनको अगर आपको एज it is नीचे प्रोजेक्ट करना है, अगर विड्थ चेक करनी है आपको यहाँ पर, अगर विड्थ चेक करनी है आपको, तो आप कैसे चेक करेंगे कि डेप्थ आप चेक कर चुके हो बॉर्निंग रोड से, यहाँ पे आपने धागे बाँध रखे थे जो ऊपर ऊपर बिल्कुल टॉप पे, यहाँ पे प्लम बॉब लटकाया आपने, प्लम बॉब लटका के आपने क्या किया, इस फाउंडेशन का जो सेंटर था, अब ये सेंटर ऐसे है, इस फाउंडेशन का जो सेंटर था उसके ऊपर आप चले गए प्लम बॉब की मदद से, वहाँ जाके आप इसकी विड्थ जो है वो चेक कर सकते हो। वहाँ से आप क्या कर सकते हो, इसके विड्थ चेक कर सकते हो। For checking the width, center line is transferred to the bottom of the trench by means of plumb bob. Wooden stick, steel bar आप यूज कर सकते हो, जिससे कि आप उस ट्रेंच में उसको ऐसे मूव करा दो, उसको ऐसे मूव करा दो चेक करवाने के लिए, या इसमें अगर आप बात करें तो इसमें आप उसको मूव करवा सकते हो चेक करने के लिए। तो बेसिकली सिंपल सी है, कॉमन सेंस वाली चीज यूज कर रहे हैं। जो भी हॉरिजॉन्टल मेंबर है उसको आप इस्तेमाल कर सकते हो विड्थ को चेक करने के लिए। डेप्थ के लिए आप यहाँ पर बॉर्निंग रोड उसको नाम दे देते हो, वो आप यूज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट आपने एक्सकेवेशन करना शुरू कर दिया है, एक्सकेवेशन चल रहा है यहाँ पर, तो आप अगर आपको वेरिफिकेशन करना है, मान लीजिए सारा काम सही हो रहा है या नहीं हो रहा, एक्सकेवेशन प्रॉपर हो रहा है या नहीं हो रहा, तो आप जो भी रेक्टेंगल्स बनते हैं उन रेक्टेंगल के डायगोनल्स के अकॉर्डिंग आप वेरीफाई कर सकते हैं कि हाँ इसका डायगोनल कितना आना चाहिए और एक्चुअल में कितना आ रहा है। तो रेक्टेंगल्स को जो आप चेक करते हो, रेक्टेंगल्स को आप चेक कर सकते हो, डायगोनल्स को मेजर करके आप रेक्टेंगल्स को चेक कर सकते हो यहाँ पर। उसके बाद अब एक्सकेवेशन कर रहे हैं, जो फाउंडेशन जो है यहाँ पे एक्सकेवेशन हो गया, ये एक्सकेवेशन चल रहा है, ये एक्सकेवेशन चल रहा है, यहाँ पे आपको यहाँ पे बीच बीच में बॉर्निंग रॉड है, उससे आप चेक कर सकते हो कि एक्सकेवेशन की डेप्थ जो है वो सही चल रही नहीं चल रही। साथ ही साथ में इसका लेवल जो है वो आपको चेक करना होगा यहाँ पर कि एक्सकेवेट जो आपने एक्सकेवेट कर दिया वो लेवल्ड भी तो होना चाहिए, जो फाउंडेशन का जो ट्रेंच बना, जो ये गड्ढे बन रहे हैं ये लेवल भी तो होने चाहिए अंदर से, तो उसको भी आप चेक करेंगे यहाँ पर।
फिर उसके बाद आप Foundation के अंदर lime, sand, brick bat, brick के जो आधे टुकड़े होते हैं या फिर ये कह लीजिए जो झुम्मा ब्रिक होती है, ओवर बर्न्ट ब्रिक होती है, उनको भी यूज करते हैं। तो लाइम, सैंड या ब्रिक बैट्स का जो प्रोपोर्शन है one is to two is to four का हम यूज कर सकते हैं। Plain cement, sand, brick bat one to four या वन टू एट का कॉम्बिनेशन यूज कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आप कैसी बिल्डिंग इसके ऊपर कंस्ट्रक्ट करने वाले हैं। Cement, concrete, sand, brick bat, इनका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो वन टू वन टू इस प्रोपोर्शन के अंदर, one to twelve, sorry one to twelve proportion के अंदर। तो ये ओवरऑल आपका प्रोसेस हो गया कि हाँ Foundation जो है वो आप बना रहे हैं। कहानी कहाँ से शुरू हुई? कहानी यहाँ से शुरू हुई कि आपको सबसे पहले तो आपने मतलब अभी बिल्कुल बेसिक Civil Engineering कॉलेज में एडमिशन लिया है, बिल्कुल बेसिक से सीखने जा रहे हैं। तो पहले हमने सीखा कि बिल्डिंग मटेरियल्स जो हैं वो क्या होते हैं, क्या-क्या टाइप के बिल्डिंग मटेरियल होते हैं जो आप कंस्ट्रक्शन में यूज करेंगे। उसके बाद हमने समझा कि बिल्डिंग क्या होती है, बिल्डिंग जो है वो क्या होती है, बिल्डिंग के टाइप्स क्या होते हैं, बिल्डिंग के कंपोनेंट क्या होते हैं। ग्राउंड लेवल से नीचे का जो पोर्शन होता है उसे हम कहते हैं Substructure, ग्राउंड लेवल से ऊपर का जो होता है उसे हम कहते हैं सुपर स्ट्रक्चर। उसके बाद दोस्तों हम बात कर रहे थे ये जो नीचे का कंपोनेंट है या जिसे हम कह रहे हैं Substructure, इस Substructure की बात हो रही है यहां पर। Substructure हम पढ़ रहे हैं। Substructure में हमने जाना कि आपके पास सबसे पहले एक प्लान होगा। सबसे पहले क्या होगा, प्लान होगा। आर्किटेक्ट जो है उसको प्लान करके दे देगा आपको। तो वो प्लान आपके पास है, वो ड्राइंग आपके पास है, और उस ड्राइंग, ड्राइंग के अंदर जैसे मेंशन्ड है कि हाँ ये आपके पास कोई पॉइंट है ए और बी, अंदर जो भी इस बिल्डिंग के अंदर जो भी कंपोनेंट बनने हैं वो बने हुए हैं। इस प्लान को आपने लिया और फिर सबसे पहले आपने क्या किया, उसका लेआउट बनाया, ग्राउंड के ऊपर जाके उसका लेआउट बनाया, या फिर आपने क्या कर दी, ग्राउंड को ट्रेस किया। ग्राउंड की आपने क्या की, वहां पर ट्रेसिंग की। अब ग्राउंड की ट्रेसिंग करने के बाद ग्राउंड के ऊपर जो है निशान बना लेने के बाद कि हाँ यहाँ यहाँ एक्सकेवेशन होना है, इस विड्थ का होना है, आपने एक्सकेवेशन शुरू कर दिया। एक्सकेवेशन जब आपका शुरू हो चुका है, एक्सकेवेशन हो चुका है यहाँ पे, अब दिक्कतें आएंगी। अब क्या दिक्कतें आएंगी? नॉर्मल केस में अगर नॉर्मल घर बना रहे हैं अपने तो हो सकता है ऐसी दिक्कत ना आए, लेकिन हम सिविल इंजीनियर हैं, हमें ऐसे थोड़ी नहीं कि छोटे मोटे स्ट्रक्चर बनाने, हमें छोटे से लेके बड़े स्ट्रक्चर जो हैं, हर टाइप के स्ट्रक्चर जो है हमें बनाने होते हैं। तो इसमें दिक्कत क्या आती है, अगर Foundation जो है उसका डेप्थ थोड़ा ज्यादा है, Foundation का डेप्थ अगर बहुत ज्यादा है मान लीजिए, और एक ऐसा एरिया है जहां पर आसपास कोई नदियां भी है, वाटर बॉडीज खूब सारी हैं, जिनके कारण ग्राउंड वाटर टेबल जो है वो रिचार्ज है, ग्राउंड वाटर टेबल जो है वो ग्राउंड सरफेस से थोड़ी सी डेप्थ पे है, बहुत ज्यादा डेप्थ पे नहीं है।
तो ऐसे केस में आप एक्सकेवेशन करेंगे। एक्सकेवेशन करने के कारण क्या हो जाएगा, अब ये तो छोटी सी डेप्थ आपको दिखा रखी है एक्सकेवेशन की, बहुत ज्यादा डेप्थ आप अज्यूम कर लीजिए, कोई मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बना रहे हैं, कोई मॉल बना रहे हैं आप, जिस मॉल के अंदर 10-10 12-12 फ्लोर जो है वो ग्राउंड से ऊपर रहेंगे, 3-3 4-4 बेसमेंट्स रहेंगी। तो आप इमेजिन कर लीजिए कि आपको 50 टू 60 फीट जो है एक्सकेवेशन करना है या इससे ज्यादा आपको करना है। तो जब इतने डेप्थ के ऊपर आप जा रहे हैं एक्सकेवेशन करने, तो वहां पे दिक्कत आएगी कि वाटर टेबल जो है उससे पानी आ सकता है यहां पर, वहां से क्या आ सकता है इसमें, ऑब्वियस सी बात है कि वाटर आएगा। अब वाटर आ रहा है तो जब हमारा कंस्ट्रक्शन हो रहा है या एक्सकेवेशन हो रहा है तब भी दिक्कत आएगी और बाद में फ्यूचर में भी प्रॉब्लम आएगी। तो आपको इसको क्या करना पड़ेगा, डी वाटर करना पड़ेगा। आपको जब भी ऐसी दिक्कत आ रही है कि पानी आ रहा है वहां पर, ग्राउंड वाटर टेबल आ रहा है या कहीं भी किसी भी और रीजन से कोई वाटर बॉडी के आसपास आप कोई कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, तो वहां पे अगर पानी आ रहा है तो उसकी करेंगे हम डी वाटरिंग। अब डी वाटरिंग करने के तरीके हमारे पास क्या-क्या हो सकते हैं। पहला हो सकता है कि आप सेंट्रीफ्यूगल पंप्स का यूज कर सकते हैं, आप जो मोटर्स होती हैं उनका आप यूज कर सकते हैं। वो ऐसी होनी चाहिए, मूवेबल होनी चाहिए, परफॉर्म करनी चाहिए साइट पे जो आपके पास इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल होती है उसके अडॉप्टेबल, अडेप्टेबल होनी चाहिए, उसको आप यूज कर पाए। तो ये इसकी बेसिक बेसिक सी बातें जो साधारण सी चीजें हमें पता होती हैं उनको ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। तो पंपिंग कर सकते हैं आप, इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो पंपिंग कर सकते हैं, जहां पे पानी आ गया उसको पंप आउट कर दो, वहां से निकाल दो। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप ड्रेन्स बना लो। अब जैसे साइड से आपको दिखा रखा है ऐसे, तो जब आप एक्सकेवेशन कर रहे हो, जब आप एक्सकेवेट कर रहे हो तो ये एक्सकेवेशन वाला आपका जो गड्ढा बन रहा है, ट्रेंच जो बन रहा है, वो मान लीजिए कुछ इस तरीके से ट्रेंच बन रहा है, ये गड्ढा है वो एक्सकेवेशन वाला। अब इसमें क्या करो आप, यहाँ पर थोड़ी थोड़ी दूरी के ऊपर, अब इसको थ्री डी में थोड़ा सा आप इमेजिन कर लेना, थोड़े थोड़े डिस्टेंस के ऊपर आप क्या बना दो, इस एक्सकेवेशन वाले ट्रेंच के अंदर ही क्या बना दो आप, गड्ढे बना दो। थोड़े थोड़े दूर के ऊपर आप क्या बना दो, गड्ढे बना दो। या आपने जनरली देखा होगा, अगर आप एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं तो खेत के अंदर जो बड़े बड़े टैंक होते हैं या डिग्गी होती है या फिर कोई भी वाटर बॉडी आप कह लीजिए, उसके अंदर एक जगह पे डिप्रेशन बना दिया जाता है। या हमारे जो घर के अंदर जो हम वाटर टैंक यूज करते हैं उसमें भी क्या करते हैं, थोड़ी सी जगह ऐसी रख लेते हैं जिसपे थोड़ा सा डिप्रेशन सा बना देते हैं। क्यों बना देते हैं, इन फ्यूचर अगर उसकी क्लीनिंग करनी होती है तो वो इजीली हो जाएगी। वहां पे आप जो भी अगर बिल्कुल एकदम उसको ड्रेन आउट करना है, बिल्कुल ड्राई करना है क्लीन करने के लिए, तो आप उसको क्या कर सकते हो, वो जो गड्ढे बना रखे हैं आपने थोड़ी थोड़ी डिस्टेंस के ऊपर, उसमें जो थोड़ा से थोड़ा पानी भी होगा वो चला जाएगा, फिर उसको आप वहां से निकाल सकते हो। तो ये जो फाउंडेशन वाली ट्रेंच है इसमें आपने गड्ढे बना दिए थोड़ी थोड़ी दूर के ऊपर, ताकि यहां पे आप एक ड्रेन बनाएंगे। यहां पे आपने क्या बनाई, एक ड्रेन बनाई।
ड्रेन बनाने का फायदा क्या हुआ कि जो भी पानी आ रहा था इस फाउंडेशन में, जो हमने ट्रेंच बनाया, जो गड्ढा बनाया, उसमें जो भी पानी आ रहा था वो इधर ड्रेन्स में आ जाएगा। इस तरफ भी ड्रेन बना देंगे, उस तरफ भी ड्रेन बना देंगे, और बीच बीच में ये जो गड्ढे बनाते हैं इन्हें हम बोलते हैं सम्प्स। इन्हें हम क्या बोलते हैं? सम्प्स बोलते हैं। तो ये जो सम्प बना लेते हैं, ये पानी ड्रेन से आएगा, इन सम्प में आ जाएगा, सम्प से हम क्या कर सकते हैं, इसको बाहर कर सकते हैं। तो ये हम अरेंजमेंट यूज कर सकते हैं सम्प्स या ड्रेन्स का। साइड ड्रेन बना देंगे उसमें और साइड ड्रेन से पानी सम्प में आ जाएगा, वहां से हम उसको बाहर निकाल सकते हैं। और क्या कर सकते हैं, जहां पे रॉकी मास है, रॉकी सॉइल है, रॉक्स प्रेजेंट है, तो आपको पता है कि रॉक्स जो हैं वो उनके बीच में गैप भी रहता है। रॉक्स अगर मान लीजिए ऐसे फाउंडेशन है, ऐसा ट्रेंच है जिस, जिसके आसपास रॉक्स प्रेजेंट है, रॉकी एरिया में आपने क्या कर दिया, यहाँ पर एक्सकेवेशन किया। अब ऐसे में क्या होता है कि अगर आसपास वाटर मौजूद था तो वो वाटर क्या करेगा, यहाँ पर वाटर सीपेज के थ्रू या फिर धीरे धीरे इधर आएगा, यहाँ पे पानी आएगा। अब इसको ब्लॉक करने का तरीका क्या है, हमने पढ़ा था ग्राउटिंग। हमने क्या पढ़ा था? ग्राउटिंग, कि आप सीमेंट रिच मिक्स आप ले लो, मोर्टार ले लो, उसको आप क्या कर दो, फिल कर दो, ग्राउट जो है उसको फिल कर दो। तो जितने भी होल्स हैं इनको आप क्या कर दो, ग्राउट से भर दो। तो इस तरीके से आप भर दो कि इनको प्रेशर से आप इसको पुश करते जा रहे हो, जो भी आपको वहां पर होल्स दिखाई दे रहे हैं उनमें पुश करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, तब तक कर दोगे जब तक वो ग्राउट खुद बाहर आना शुरू ना हो जाए। तब तक आप इन पोर्स को, इन परफोरेशंस को, ये जो रास्ते हैं इनको भरते जाओ जब तक ये खुद इन रस्तों से वो ग्राउट ही बाहर ना आना शुरू कर दे। तो मतलब आपको समझ आ जाएगा कि ये प्रॉपरली हमने इनको चोक कर दिया है, हमने इनको ब्लॉक कर दिया है। तो अब इससे पानी जो है वो फर्दर नहीं आएगा। तो इसमें आप सीमेंट भी यूज कर सकते हो, केमिकल ग्राउट जो है वो भी आप यूज कर सकते हो। नेक्स्ट आता है आपके पास दोस्तों well point. Well point pipe क्या होती है? वेल पॉइंट पाइप आप ये मान लीजिए कि एक पाइप होती है इस तरीके से कुछ, और इस पाइप के ऊपर जाली लगी हुई होती है। इस पाइप के ऊपर क्या लगी होती है? जाली लगी हुई होती है। जनरली आपने देखा होगा ट्यूबवेल्स, या फिर अगर आपने वो देखे होंगे <clears throat> जो आप सबमर्सिबल जो होते हैं उसमें आपने देखा होगा उनके नीचे भी एक ऐसी पाइप लगी हुई होती है जिसके आसपास जाली होती है। जब वाटर को आप वहां से लिफ्ट करते हो, पंप करते हो, सक करते हो नीचे से ग्राउंड से, तो इसके थ्रू जो सैंड होती है वो ये जो जाली लगाई, जो मैश आपने लगाई, इंग्लिश में हम इसको क्या बोल देते हैं, मैश बोल देते हैं। ये जो आपने मैश लगाई इसके थ्रू जो भी पार्टिकल्स हैं, सॉइल के जो पार्टिकल्स हैं वो इसके अंदर नहीं जाएंगे, सिर्फ पानी पानी जाएगा। तो आप क्या यूज करते हो, एक वेल पॉइंट पाइप का यूज करते हो, और इस वेल पॉइंट पाइप के ऊपर एक राइजर पाइप लगी होती है। इस वेल पॉइंट पाइप के ऊपर क्या लगी हुई होती है, एक राइजर पाइप लगी होती है। तो आप इनका यूज कर सकते हो, इनका यूज कर सकते हो जहां जहां पर पानी प्रेजेंट था और पानी जो है वाटर टेबल थी, वाटर टेबल कुछ इस प्रकार से प्रेजेंट है, ये आपका ग्राउंड हो गया, और जिस लेवल के ऊपर आप एक्सकेवेशन कर रहे हैं ये यहाँ पर एक्सकेवेशन हो गया। और हम ये मान लेते हैं कि ग्राउंड वाटर टेबल जो है वो कुछ यहाँ पर लाई कर रही थी। तो ग्राउंड वाटर टेबल जब यहाँ पर लाई कर रही है तो आपने क्या यूज किया, एक राइजर पाइप का यूज किया। राइजर पाइप इस तरीके से आ रही है और यहाँ पे इसका हेड भी प्रेजेंट होता है। इतने ज्यादा हमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, इसके और क्या कंपोनेंट्स होते हैं। ये राइजर पाइप आई, इस राइजर पाइप के नीचे क्या लगी हुई होती है, यहाँ पर वेल पॉइंट लगा होगा, और इससे आप क्या कर सकते हैं, जो भी यहाँ से वाटर आ रहा है, जो भी पानी आ रहा है, उसको आप क्या करते जाओ, यहाँ से पंप करते जाओ। इस तरीके से पंप कर दो कि ये वाटर टेबल जो है ये ही यहाँ से क्या हो जाए, लोअर हो जाए। अब सिंपल कॉमन सेंस की बात है कि जितना आप वाटर पंप करते जा रहे हो, जितना पानी आप यहाँ से खींचते जा रहे हो, जितना पानी आप यहाँ से सक करते जा रहे हो, उसका रेट ज्यादा होना चाहिए जितना पानी यहाँ से आता जा रहा है। जितना पानी फ्लो करके आता जा रहा है उससे ज्यादा होना चाहिए। ये जो यहाँ से फ्लो करके आ रहा है इसके रेट से पंपिंग का रेट ज्यादा होना चाहिए, तभी तो वो लोअर होके आएगा, तभी तो वो लोअर रहेगी। तो आप उसको इस तरीके से वाटर को आप रिमूव कर सकते हो वेल पॉइंट सिस्टम से। वेल पॉइंट एक्चुअल में क्या है, एक पाइप है यहाँ पर जिसके ऊपर मैश लगी होती है, इसे वेल पॉइंट कहते हैं। इसके ऊपर जो पाइप लगी होती है इसे हम क्या बोलते हैं, राइजर बोलते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं, राइजर बोलते हैं। फिर उसके बाद इसके ऊपर इसके हेड या स्विंगर आर्म और हेडर, वॉल्व एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारी चीजें जो हैं प्रेजेंट रहती है। इतना ज्यादा हमें नहीं समझना है कि हाँ ये क्या होता है या डायग्राम बना के बताओ, हमें समझ में आना चाहिए वेल पॉइंट सिस्टम के अंदर क्या था। वेल पॉइंट पाइप थी, राइजर था, जिससे कि हम वाटर टेबल को वहां पर क्या करवा रहे थे, पहले वाटर टेबल यहाँ थी, फिर हम उसको लोअर करवा रहे हैं, lower the water table. Chemical process का आप इस्तेमाल कर सकते हो या केमिकल ग्राउटिंग आप यूज कर सकते हो, जिसमें सोडियम सिलिकेट, लिग्नोसल्फेट, ये इनऑर्गेनिक केमिकल्स का आप यूज कर सकते हो, इपॉक्सीज का यूज कर सकते हो, रेजिन्स का यूज कर सकते हो। इपॉक्सीज, रेजिन, ये आप टर्म्स जो हैं, अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन करवाएंगे, आप घर के अंदर अगर कोई कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं तो वहां पे भी यूज होती हैं। जो भी टाइल्स वगैरह होती हैं उनको बांधने के लिए, उनको जोड़ने के लिए, दीवार से चिपकाने के लिए, आप देखेंगे बड़ी बड़ी टाइल्स होती हैं, फोर बाई फोर की टाइल्स जो हैं वो दीवारों के ऊपर लगी हुई है, तो वो ऐसे तो चिपक नहीं सकती ना, उनके लिए भी आपको स्पेशल केमिकल चाहिए, इपॉक्सीज चाहिए जो उनको चिपका के रखती हैं यहाँ पर। तो इपॉक्सीज, रेजिन्स और इनका आप इस्तेमाल करते हैं। तो सेम आप उनको यहाँ यूज कर सकते हैं, जो भी परफोरेशन है, जो भी रास्ते हैं जहां से पानी आ रहा है उनको ब्लॉक करने के लिए। फिर दोस्तों प्रोसेस आ जाते हैं आपके पास फ्रीजिंग प्रोसेस। फ्रीजिंग में पोर वाटर को आप उसको आइस की तरह फ्रीज कर दो, फिर आप जो भी कंस्ट्रक्शन कर रहे हो वो आप कर लो यहाँ पर। इलेक्ट्रो ऑस्मोसिक प्रोसेस, यहाँ पे आप इलेक्ट्रोड्स का यूज कर सकते हो, एनोड का, कैथोड का, और जिनके थ्रू आप क्या करोगे, करंट पास करोगे वहां से, तो उससे क्या हो जाएगा, वाटर जो है वो एक जगह चार्जेस की वजह से एक्यूमुलेट होना शुरू होगा, उसको आप पंप आउट कर दो। तो ये तरीके हैं कि अगर आपके पास Foundation आप बना रहे थे और वहां पर पानी आ जाता है तो आप उसकी डी वाटरिंग कैसे करेंगे। डी वाटरिंग के लिए हम बात करते हैं। अब ये तो हो गया थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा था, अब बहुत ज्यादा पानी प्रेजेंट है, पानी में ही स्ट्रक्चर बनाना है तो क्या करेंगे वहां पे हम, तो उसके बारे में भी डिस्कस करते हैं। फिलहाल ये एक जस्ट एक इंट्रोडक्शन है, Foundation के टाइप्स वगैरह के बारे में बात कर रहे हैं हम। ये हम Soil Mechanics में या Foundation Engineering जब पढ़ेंगे तो पूरा पूरा हम दोबारा पढ़ते हैं इसको और पूरा डिटेल में ही पढ़ते हैं। तो Foundation दो टाइप की होती है, एक डीप Foundation होती है, एक शैलो Foundation होती है। इनके फिर फर्दर टाइप होते हैं। तरजागी के अकॉर्डिंग डीप Foundation किसको बोलते हैं, जिसकी खुद की डेप्थ अपॉन विड्थ, Foundation जो है उसकी डेप्थ और उसकी विड्थ, विड्थ ऑफ Foundation को बी एफ से डिनोट कर दिया, डेप्थ ऑफ Foundation को डी एफ से। तो उसकी डेप्थ अपॉन विड्थ का जो रेशियो है, अगर वो लेस देन इक्वल टू 1 है तो उसे बोलेंगे शैलो। बहुत ज्यादा डीप है तो डेप्थ अपॉन विड्थ का रेशियो ग्रेटर देन 15, इसके बीच में इंटरमीडिएट आप कह सकते हैं। आइसोलेटेड Foundation या फुटिंग क्या होगी, आइसोलेट है, अकेली है, तो ऐसे में क्या होगा, नीचे कंक्रीट का बेड प्रेजेंट है, उसके ऊपर एक कॉलम जो है वो आके रेस्ट कर रहा है। फिर उसके बाद आती है दोस्तों स्ट्रैप फुटिंग। स्ट्रैप फुटिंग के अंदर क्या होता है, दो आपके पास ऑलरेडी फुटिंग है कॉलम वाली, उनको एक स्ट्रैप बीम से ज्वाइन करवा देते हैं। उनको क्या करवा देते हैं, नीचे से एक स्ट्रैप बीम से आप ज्वाइन करवा देते हैं लेटरल सपोर्ट बनाने के लिए यहाँ पर। फिर उसके बाद आपके पास आती है दोस्तों, जैसे दीवार है, एक कंटिन्यूअसली वॉल चल रही है, तो उसके नीचे जो आप एक स्ट्रिप बना देंगे, एक पट्टी बना देंगे, तो उसे आप क्या कह रहे हैं, स्ट्रिप या फिर कंटिन्यूअस फुटिंग आप बोल रहे हैं। तो इसके अंदर दीवार और ये आगे ऐसे चलती जा रही है, या ये हो सकता है कि सीरीज में ऐसे कॉलम लगे हुए हैं, सीरीज में क्या लगे हुए हैं, कॉलम लगे हुए हैं, तो उनके नीचे आप एक सिंगल स्ट्रिप जो है वो यूज कर सकते हो। कंबाइंड फुटिंग, दो या दो से ज्यादा कॉलम है उनके लिए अगर आप एक ही फुटिंग बना रहे हैं तो कंबाइंड। अगर आप मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बना रहे हैं, बहुत ज्यादा उसके अंदर कॉलम्स बनने हैं, तो आप क्या यूज कर सकते हो, राफ्ट, जिसके अंदर क्या होता है, नीचे पूरी की पूरी एक स्लैब जैसे कास्ट कर देते हैं आप, पूरी एक स्लैब कास्ट कर देते हैं, उसमें आप कॉलम्स जो हैं वो आप इरेक्ट करते हैं। तो ये राफ्ट जहां पे भी बहुत ज्यादा हैवी लोड आने वाला है, बड़ा स्ट्रक्चर बनने वाला है, वहां पे आप इसका यूज कर सकते हो। ग्रॉस प्रेशर इंटेंसिटी, ये सारी चीजें वैसे तो सॉइल में पढ़ेंगे, मैं फटाफट से इंट्रोड्यूस करवा देता हूं, जो नए दोस्त हैं उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है कि ये समझ नहीं आया, ये वैसे हम Soil Mechanics का पार्ट है ये सारा। ग्रॉस प्रेशर इंटेंसिटी, अभी फॉर्मूलों पे मत जाओ आप, वरना इनमें बहुत ज्यादा समझने में टाइम लग जाएगा। साधारण भाषा में इतना समझ लीजिए, ग्रॉस प्रेशर इंटेंसिटी का मतलब होता है कि Foundation के लेवल पे इस सॉइल की वजह से जो लोड आएगा वो, ये जो सॉइल प्रेजेंट है इसके ऊपर की जो मिट्टी प्रेजेंट है इसके लेवल पे बात कर रहे हैं, उसका लोड आएगा, ये जो फुटिंग आपने बनाई इसका वेट आएगा, और ऊपर से जो स्ट्रक्चर का वेट आ रहा है वो आएगा। तो इसे हम कहते हैं ग्रॉस प्रेशर, जो टोटल आ रहा है, जो भी जितना भी इस लेवल पे Foundation के लेवल पे, यहाँ पे जो Foundation है इसका बेड है इसके लेवल पे अगर हम बात करें, या ये कह लीजिए कि ग्राउंड से डीएफ डेप्थ के ऊपर, डेप्थ ऑफ Foundation के बराबर अगर हम बात करें, इस डीएफ डेप्थ पर टोटल प्रेशर कितना आ रहा है। फिर उसके बाद आता है net pressure intensity. Net pressure intensity का मतलब क्या है कि आप फील्ड पे गए, अभी खाली है बिल्कुल ग्राउंड प्लॉट जो आपका है बिल्कुल खाली है और आपको पता है कि इस लेवल पे एक्सकेवेशन होना है, तो आप क्या बोलेंगे कि इस पॉइंट के ऊपर यहां पे ये जो सॉइल प्रेजेंट है इसकी वजह से लोड तो आ ही रहा है, इसे मत बताओ, इसके अलावा कितना आएगा वो बताओ। तो इस पॉइंट पे जो स्ट्रेस ऑलरेडी सॉइल की वजह से लग रहा है वो मत बताओ, ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग था वो मत बताओ, उसके अलावा कितना आया वो बताओ। तो उसे हम क्या कहते हैं, नेट प्रेशर इंटेंसिटी बोलते हैं। तो नेट प्रेशर इंटेंसिटी जो आप बताते हैं वो इसके अलावा, तो आपने एक्सकेवेशन किया, यहां से एक्सकेवेशन किया, इस सॉइल को हटा दिया, इस सॉइल को हटाने के बाद आपने यहां पर फुटिंग बना दी कंक्रीट से, ये कंक्रीट की फुटिंग बना देने के बाद आपने फिर से इसको सॉइल से भर दिया। तो हम ये मान लेते हैं कि जितना इसका यूनिट वेट है उतना ही सॉइल का यूनिट वेट है। तो पहले जितना यहाँ पर इनकी वजह से, सिर्फ इस सॉइल की वजह से लोड आ रहा था, उतना ही इसकी वजह से आ रहा है। तो अब एडिशनल कितना आया, एडिशनल आपके पास सिर्फ और सिर्फ आया पी। तो ये P upon width of foundation का स्क्वायर आप ये कह लेते हैं कि ये आपके पास नेट प्रेशर इंटेंसिटी आ जाती है। तो P upon B F square ये एक्सटर्नल प्रेशर की वजह से, गामा इंटू डी एफ क्या बोलते हैं हम, गामा इंटू डी एफ जो सॉइल का वेट है उसकी वजह से हम कहते हैं। अब ये हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, गामा होता है वेट पर यूनिट वॉल्यूम, हमें कैलकुलेट करना है कि वेट अपॉन एरिया, हमें ये कैलकुलेट करना है। तो आप वेट अपॉन इसको क्या कर सकते हो, वॉल्यूम को आप कह सकते हो कि एरिया इंटू लेंथ, इसे आप ऐसे बोल सकते हो इक्वल्स टू गामा। तो weight upon volume equals to gamma, तो weight upon area into length. Weight upon area क्या कह सकते हैं आप, ये वेट अपॉन एरिया हो जाता है स्ट्रेस, वेट अपॉन एरिया क्या हो जाता है stress, force upon area stress है। तो इस स्ट्रेस को अगर सिग्मा से लिख दूं तो वो आ जाता है गामा इंटू एल। तो यहीं से हम यूज कर रहे हैं इस फॉर्मूले को कि गामा इंटू लेंथ, या फिर ये कह लीजिए इस सॉइल का जो यूनिट वेट है गामा इंटू इसकी जो डेप्थ है, यहां पर इस लेवल के ऊपर इस सॉइल की वजह से जो प्रेशर आएगा वो प्रेशर कितना आएगा, गामा इंटू डीएफ। इनको Soil Mechanics में फिर से भी पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल बस समझ लीजिए क्योंकि टॉपिक आ गया। तो हमने कहा कि टोटल प्रेशर जो एक्सटर्नली आया P upon B F square plus gamma D F. फिर हमने समझा कि अगर एग्जिस्टिंग जो प्रेशर लग रहा था इसके अलावा कितना लगा, तो वो आपके पास अलावा लगा P, तो P upon B F square इतना लगा, ये नेट प्रेशर आ गया। अब अगर आप क्या करें, आपने एक्सकेवेशन किया, उसके बाद इसमें मिट्टी वापस भरी नहीं, बैकफिल आपने प्रोवाइड ही नहीं किया, तो अब बैकफिल प्रोवाइड अगर नहीं किया तो पहले इनिशियली प्रेशर कितना लग रहा था, गामा इंटू डी एफ लग रहा था, बाद में प्रेशर कितना लग रहा है, सिर्फ पी लग रहा है यहां पर। तो आप डिफरेंस बता रहे हैं ना नेट प्रेशर इंटेंसिटी में तो कि एडिशनल लोड कितना आया, एडिशनल कितना आया, या चेंज जो आ रहा है वो कितना है। तो P में से gamma D F final minus initial कर लीजिए, तो ये आपके पास आ जाएगा यहाँ पर P upon B F square minus gamma into D F. बाकी अगर समझ में आ गया अच्छी बात है, नहीं समझ आया कोई बात नहीं, इसको दोबारा से पढ़ेंगे और ये और डिटेल में हम पढ़ेंगे यहाँ पर। अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी जो होती है वो ग्रॉस वाले का, यानी कि टोटल जितना भी वेट आ रहा है जिस मर्जी की वजह से, उसका मैक्सिमम वैल्यू। नेट अल्टीमेट वाला जो है वो आ जाएगा आपका क्यू नेट का जो मैक्सिमम वैल्यू है। ग्रॉस सेफ में हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी लगा देते हैं जो कि सॉइल के यूनिट वेट पे नहीं लगता है, तो Q N U upon factor of safety. Net bearing के अंदर जो नेट अल्टीमेट की वैल्यू होती है उसके ऊपर फैक्टर ऑफ सेफ्टी लगा देते हैं। फिर सेफ बियरिंग प्रेशर जो है कि कितना प्रेशर जो है वो बेयरिंग सहन कर सकता है जिससे उसमें सेटलमेंट ना आए। अब काम की बात क्या होती है, काम की बात यह है कि आपकी सॉइल जो है उस पर कितना अलाउ होने देंगे, आप सॉइल के ऊपर कितना अलाउ होने देंगे, अलाउेबल प्रेशर कितना होना चाहिए, बस यहां से सीख लीजिए। बाकी अगर आपको ये फाउंडेशन वाला पार्ट नहीं समझ आया, न्यूमेरिकल वाला, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल बस इतना समझ लीजिए आप कि अगर आपकी सॉइल जो है उस पर इतना ही लोड आना चाहिए कि ना तो वो सेटल कर जाए, फाउंडेशन जो है वो ना तो नीचे बैठ जाए सेटल कर जाए, ना उसमें शीयरिंग आ जाए। ऐसा ना हो कि ये सॉइल थी, इस सॉइल के अंदर किसी एक प्लेन के अलोंग ये इतना सॉइल का मास पूरा का पूरा नीचे स्लाइड कर गया, शीयर ऑफ हो गया, कट गया, जिसकी वजह से ये फाउंडेशन जो है ये भी इंपैक्ट हो जाएगी। क्या पता फाउंडेशन टिल्ट हो जाए, फाउंडेशन जो है वो आपकी खराब हो जाएगी। तो ना तो सेटलमेंट में सॉइल फेल होनी चाहिए, सॉइल बैठे ना, और ना ही उसका शीयर होना चाहिए। तो शीयर और सेटलमेंट दोनों में फाउंडेशन जो है वो सेफ रहनी चाहिए, ये हम पढ़ते हैं, ये हम फाउंडेशन engineering में बात करेंगे। फिर उसके बाद सॉइल जो है उसकी क्षमता कितनी है, वो लोड कितना कैरी कर सकती है, उसकी बियरिंग कैपेसिटी कितनी है। इसके मेथड होते हैं हमारे पास, एनालिटिकल मेथड होते हैं या फील्ड टेस्ट मेथड होते हैं, जिसमें हम कहते हैं जनरल शेयर फेलियर आता है, local shear failure, punching, standard penetration test, plate load test, static cone penetration test. हालांकि ये अभी आप इतना दिल पे मत लेना इनको, ये सब Soil Mechanics का पार्ट है। तरजागी बियरिंग कैपेसिटी आता है, वहां पे हम पढ़ते हैं। तो ये जो टेक्निकल पूरी नॉलेज है कि हाँ सॉइल जो है उसकी क्षमता कितनी है, वो लोड कितना कैरी कर सकती है, ये पूरा का पूरा फिर आ जाता है सॉइल engineering के अंदर, जियो टेक्निकल engineering के अंदर या फाउंडेशन engineering में आ जाता है। वो यहाँ पे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का पार्ट नहीं है। It was just to give you an overview कि हाँ अभी क्या पढ़ा हमने, अभी तो हमने ये पढ़ लिया टाइप्स ऑफ फाउंडेशन क्या क्या होती हैं, क्या क्या फाउंडेशन के टाइप हैं, फाउंडेशन जब आप बना रहे हैं तो क्या दिक्कतें आ सकती है, Dewatering कैसे करनी है, बस ये चीजें समझनी है आपको। बाकी ये जो टेक्निकल टर्म्स है उसकी कैपेसिटी कैलकुलेट करना, ये सेपरेट अपना एक सब्जेक्ट है, उसमें पढ़ेंगे हम इसको, है ना। अब बात करते हैं दोस्तों कॉफर डैम। तो हमारी कहानी कहाँ पे शुरू हुई थी, हमने यहाँ पे कहा था कि फाउंडेशन आप बना रहे थे, फाउंडेशन बनाते बनाते अगर दिक्कत आ जाए आपको और पानी वहां से हटाना हो, Dewatering करनी हो, तो क्या क्या चीजें आप यूज कर सकते हैं। और Dewatering के लिए हमने कहा पंप करके निकाल दो, सम्प बना दो, ड्रेन्स बना दो, उनके थ्रू आप बाहर निकाल दो, या फिर आप क्या कर दो, वेल पॉइंट पाइप्स का यूज कर लो, इसके ऊपर राइजर पाइप लगी हुई होगी, उससे आप क्या कर दो, वहां से वाटर को उसको पंप करते जाओ, लिफ्ट करते जाओ, जिससे ग्राउंड वाटर टेबल नीचे आ जाए।
फिर केमिकल या फिर आप जो ग्राउट्स हैं उनका यूज कर सकते हो, फ्रीज करवा सकते हो, इलेक्ट्रो ऑस्मोसिक प्रोसेस आप करवा सकते हो। अब अगर पानी बहुत ही ज्यादा है, पानी अगर बहुत ही ज्यादा है तो ऐसे केस में आप क्या यूज करते हैं, कॉफर डैम यूज करते हैं। पानी के अंदर ही स्ट्रक्चर बनाना है, अब पानी के अंदर स्ट्रक्चर बनाना है तो आपको कुछ तो ड्राई जगह चाहिए होगी। हंड्रेड परसेंट डिमांड तो है नहीं, एकदम हंड्रेड परसेंट तो पॉसिबल भी नहीं, और अगर हंड्रेड परसेंट एकदम ड्राई जगह बनाने की कोशिश करेंगे तो वो महंगा भी बहुत पड़ जाएगा आपको, वो महंगा भी बहुत पड़ जाएगा। तो आपको क्या करना है यहाँ पर, आपको यहाँ पर कॉफर डैम बनाना है। कॉफर डैम एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो आपको कंप्लीटली ड्राई सिचुएशन तो पॉसिबल नहीं है कि कंप्लीटली ड्राई प्रोवाइड कर देगा, लेकिन रिलेटिवली एक बहुत ही अच्छी खासी क्वांटिटी के अंदर आपको ड्राई जो प्लेस अवेलेबल करवा देगा जहां पे आप कंस्ट्रक्शन करने जा रहे हैं। जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक पूरी वाटर बॉडी है, उसके अंदर आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं यहाँ पर, तो एक कॉफर डैम बना दिया जिससे प्रोटेक्ट कर दिया कि ये पानी जो है इधर वाला, इसकी लेटरल फोर्सेस जो हैं उससे प्रिवेंट कर देगा अंदर जो भी काम हो रहा है उसको यहाँ पर। और इसकी हाइट जो है कम से कम इतनी रखी जाएगी कि इस वाटर बॉडी में मैक्सिमम से मैक्सिमम जितना भी लेवल आ जाए पानी का, वो इसको ओवर इससे, इससे स्पिल ना करें, अंदर ना गिरे यहाँ पर, तो उसकी हाइट कम से कम इतनी रहनी चाहिए। वो इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि जो भी इसके ऊपर लेटरल फोर्सेस लग रही हैं वाटर की, चाहे वो वाटर की जो लेटरल अगर कभी उसमें कोई वेव्स बनी, मूवमेंट बनी, तो उसकी वजह से जो प्रेशर लगे, या नॉर्मली जो स्टिल वाटर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो उसके ऊपर लग रहा है उसको भी वो सहन कर पाए। तो ये कॉफर डैम के बारे में बेसिक बेसिक बातें हैं। दो इमेज देख रहे हैं आप, तो इनसे आपको क्लियर हो गया कि यहाँ पे भी आप देख सकते हैं आसपास वाटर वाटर है, बीच में आपको कंस्ट्रक्शन करना है तो आपने ये कॉफर डैम बना रखा है। अलग अलग टाइप के कॉफर डैम्स होते हैं डिपेंडिंग अपॉन योर रिक्वायरमेंट, उनके बारे में बात करेंगे। फिलहाल आपको समझ आ गया होगा कॉफर डैम एक ऐसा स्ट्रक्चर है और पर्टिकुलरली टेम्परेरी स्ट्रक्चर है, एक ऐसा टेम्परेरी स्ट्रक्चर है जिससे आप क्या कर रहे हो, जो कंस्ट्रक्शन साइट है आपकी उसको ड्राई करने की कोशिश कर रहे हो कि ये थोड़ा सा ऐसी कंडीशन हो जाए वहां पे कि काम किया जा सके आसानी से, आप काम कर सके वहां पे, जो कंस्ट्रक्शन करना है वो एग्जीक्यूट कर पाए और बाद में स्ट्रक्चर को वहां से आप हटा देंगे यहाँ पर। तो ये कॉफर डैम है। कॉफर डैम की रिक्वायरमेंट की बात करें तो जहां पर आपका काम होना है ऑब्वियस सी बात है साइट के ऊपर ही बनेगा ये। Coffer dams have advantage where large area of site is to be enclosed and hard bed is at reasonable depth, कि मतलब जो आपका हार्ड बेड है, मान लीजिए ये वाटर बॉडी में बात कर लीजिए यहाँ पर, तो यहाँ पे पानी पानी प्रेजेंट है, इसका डेप्थ जो है जहां पे फर्म स्ट्रेटा एक हार्ड स्ट्रेटा आपको मिलेगा, तो उस तक पहुंचने के लिए वो अगर एक डेप्थ पे है तो आप इसको कॉफर डैम का इस्तेमाल कर सकते हो। लार्ज एरिया को एनक्लोज करना है आपको। वाटर टाइट होना चाहिए, जाहिर सी बात है, इसका मुख्य काम ही यही है कि हमें यहाँ पर एक ड्राई सरफेस चाहिए। ये कह लीजिए कि अब मैं ड्राई बोल रहा हूँ तो ड्राई का मतलब ये नहीं कि हंड्रेड परसेंट एकदम परफेक्ट ड्राई होगा। हाँ, ड्राई का मतलब काम करने लायक जो है वैसा आपको वहां पर माहौल बन जाए। तो वाटर टाइटनेस जो है वो उसके अंदर होनी चाहिए। और ये कॉफर डैम अब आप खुद इमेजिन कर लीजिए, कि अगर आपको कॉफर डैम बनाना है तो कॉफर डैम के नीचे अगर आप बात करेंगे तो नीचे का स्ट्रेटा अगर फर्म नहीं है, आपने ऐसे ऐसे बाउंड्री बना दी पानी में जो भी है, मान लीजिए ये आपने बना रखा है, तो अगर जिस नीचे वाले बेस के ऊपर ये जाके टिका वो ही फर्म नहीं है तो उसके नीचे से पानी आ जाएगा। तो फर्म स्ट्रेटा के ऊपर वो टिका हुआ होना चाहिए जिससे कि वाटर टाइटनेस जो है वो इंश्योर्ड रहे यहाँ पर। So either rest on impervious soil और a bed of concrete may be laid on a bottom of concrete coffer dam. अगर ऐसा नहीं बन पा रहा है तो कंक्रीट का एक बेड बना लो, फिर उसके बाद आप उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन करना शुरू कर दो वाटर टाइटनेस को इंश्योर करवाने के लिए। एब्सोल्यूट वाटर टाइटनेस जरूरत नहीं है, बिल्कुल ऐसे नहीं चाहिए कि एक पानी की बूंद भी ना आ पाए। एब्सोल्यूट वाटर टाइटनेस क्योंकि बहुत ज़्यादा अनइकोनॉमिक हो जाती है, बहुत ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा अगर ऐसा कॉफर डैम आप बनाएंगे तो, और उसकी ज़रूरत भी नहीं है, कुछ तो चल सकता है। It should be design for maximum water level. अब वही बात है कि इस कॉफर डैम को आपने बनाया और पता लगे कि पानी का लेवल जो है वो इससे ऊपर जा रहा है तो पानी ऊपर से चला गया। ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि कॉफर डैम की जो हाइट है उसको इस तरीके से डिजाइन करेंगे हम कि ये ऊपर से इसके पानी ना जाए, मैक्सिमम हाइट जो लेवल है उसके अकॉर्डिंग आप उसको डिजाइन करें। जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स लग सकती हैं उसके ऊपर कॉफर डैम के ऊपर, उसको वो रेजिस्ट कर पाए यहाँ पर। मटेरियल्स यूज्ड, क्या क्या मटेरियल आप यूज कर सकते हो? आप टिम्बर का इस्तेमाल कर सकते हो, अर्थ का, सॉइल का, स्टील का आप यूज कर सकते हो, कंक्रीट का भी यूज कर सकते हो। कंक्रीट वाला होता तो अच्छा है लेकिन महंगा बहुत होता है, तो कंक्रीट का जो है वो भी आप यूज कर सकते हो, लेकिन कॉस्टली पड़ता है। Type of construction depends upon depth कैसी है, सॉइल कंडीशन कैसी है, वहां पे फ्लक्चुएशंस वाटर के लेवल के अंदर कितने हो रहे हैं, मटेरियल कौन सा अवेलेबल है वहां आसपास, इन सब के ऊपर डिपेंड करता है। अब कॉफर डैम का यूज क्या आ जाता है कि अगर आपको कॉफर डैम का यूज क्या आएगा, मान लीजिए पाइल्स ड्राइव करनी है आपको, पाइल ड्राइव करनी है तो पाइल्स जो होती है, पाइल Foundation जो होती है, डीप Foundation होती है, तो बहुत ज़्यादा डेप्थ पे जाएगी और डेप्थ पे जाएगी तो वहाँ पे पानी आ सकता है। तो ऐसे केस में आप उसके आसपास जो है कॉफर डैम से आप उसको प्रोटेक्ट कर रहे हो कि वो पानी नहीं आएगा, आप पाइल को ड्राइव कर दो और उसके बाद आप क्या कर सकते हो, कॉफर डैम रिमूव कर दो वहाँ से। तो पाइल ड्राइविंग ऑपरेशंस के अंदर आप इसको यूज कर सकते हो। जहां पे भी आपको ग्रिलेज या राफ्ट Foundation प्रोवाइड करनी है, अब ग्रिलेज या राफ्ट Foundation दोस्तों देखो आपको पता है इसके अंदर स्टील की बीम होती है, ऐसे बीम रखी हुई है, फिर उसके ऊपर ऐसे बीम रखी हुई है, तो इनसे क्या होता है, बहुत ज्यादा हैवी लोड जो आ रहा होता है ना, ग्रिलेज Foundation जो होती है, बहुत ज्यादा हैवी लोड अगर आता है तो उसको भी वो क्या कर देता है, उसको भी वो रेजिस्ट कर जाता है, उसको भी वो आराम से सहन कर सकता है। और ये ग्रिलेज Foundation, ये जो बीम्स आपने ऐसे स्टील की रख रखी हैं, एक लेयर के अंदर आपने ऐसे रख रखी है, दूसरी लेयर में उनके परपेंडिकुलर रख रखी है, तो।
ऊपर से जो लोड आया वो लोड क्या करेगा, यहाँ पे एक प्लेट यूज करते हैं आप, यहाँ पर एक पूरी की पूरी प्लेट यूज कर ली, ये स्टील की प्लेट होगी या आयरन की प्लेट होगी, ये प्लेट क्या करेगी, बियरिंग को सहन करेगी, जो भी लोड ऊपर से आया उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देगी इस एरिया के ऊपर, इस प्लेट के ऊपर। ये प्लेट फर्दर आगे इन गर्डर्स के थ्रू या ये जो बीम्स आप यूज कर रहे हो या जो ग्रिलेज यूज कर रहे हो इनके थ्रू आगे ट्रांसफर करती जाएगी और फाइनली ये कंक्रीट का जो नीचे बेड यूज कर रखा होगा वो सॉइल के ऊपर उसको ट्रांसफर कर देता है। अब डायरेक्टली स्टील क्यों नहीं यूज किया सॉइल के ऊपर, क्योंकि स्टील का एरिया कम रहेगा, वो कंसंट्रेटेड रहेगा, तो वो सॉइल में चुभ जाएगा, सॉइल के अंदर वो क्या कर देगा, बियरिंग एक्शन कर देगा, सेटलमेंट आ सकता है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, लास्ट में कंक्रीट का जो बेड है वो यूज करवा लेंगे और वो उसको इवनली आराम से अच्छे से उसको यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करवा देगा सॉइल के ऊपर। तो ये ग्रिलेज फाउंडेशन होती है। राफ्ट फाउंडेशन ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। तो ग्रिलेज और राफ्ट फाउंडेशन अगर आपको बनानी है, अब जाहिर सी बात है ग्रिलेज और राफ्ट फाउंडेशन ऐसे घर बनाना है, दो कमरे बनाने हैं मान लीजिए, तो उसमें तो प्रोवाइड करेंगे नहीं। जहां पे भी बहुत हैवी स्ट्रक्चर आएंगे, बहुत ज्यादा लोड आने वाला है, वहां पे यूज करेंगे। अब जब हैवी लोड आ रहा है वहां पर तो एरिया भी जाहिर सी बात है उसका ज्यादा रहा होगा, तो ज्यादा एरिया रहा होगा, इनकी डेप्थ भी बहुत ज्यादा रहती है फाउंडेशंस की, तो वहां पे आपको कॉफर डैम की जरूरत पड़ती है कि उसको पानी से प्रोटेक्ट करने के लिए आप बचा, बना सकते हैं, कंस्ट्रक्शन आपका स्मूथली हो पाए। To construct foundation for piers and abutments of bridges, abutment जो आपको ब्रिज के जो बिल्कुल किनारे पे आपको यहाँ पे जो सपोर्ट दिख रही हैं, और पियर्स जो इंटरमीडिएट बीच बीच में जो पिलर लगे होते हैं उन्हें आप पियर्स कहते हैं। तो पियर और अबेटमेंट ये बेसिक डिफरेंस है यहाँ पे। तो पियर्स बनाने आपको एबटमेंट बनानी है, तो इन केसेस में आप देख सकते हैं कि पियर्स और अबेटमेंट के अंदर जब आपको कंस्ट्रक्शन करना है और यहाँ पे पानी है, अगर आप बात कर रहे हैं एक ऐसे ब्रिज की जो किसी वाटर बॉडी के ऊपर से जा रहा है, तो वहां पे पानी है, जाहिर सी बात है, तो आपको यहाँ पर कॉफर डैम जो है वो बनाना पड़ेगा। To enclose a space for removal of sunken vessels, आप अगर बात करेंगे शिप कोई फंस गई है मान लीजिए, तो उसको अगर रिमूव करना है, नीचे कचरा है उसके, उसके कारण वो फंस चुकी है वहां पर, अब उसको रिमूव कैसे किया जाए, तो आप उसको कॉफर डैम बना के फिर उसके बाद वहां से उनको रिमूव करके जो भी ऑब्स्ट्रक्शन है, रुकावट है, उसको हटा सकते हैं। या अगर मान लीजिए वो डूब ही चुका है, पूरा संक ही हो चुका है, तो संकन के केस में अगर वो फंस गया, मान लीजिए कोई शिप है वो फंस रखी है, तो उस केस में भी यूज कर सकते हैं। पूरा संक भी कर गया तो ऐसे केस में कॉफर डैम बना के आप उसको वहां से निकाल सकते हैं। टाइप्स ऑफ कॉफर डैम की बात करेंगे तो टाइप्स जो हैं वो किस किस के ऊपर डिपेंड करेंगे, कितना एरिया प्रोटेक्ट करना है, डेप्थ ऑफ वाटर जो है वो कितनी है, पानी जो है वो उसका लेवल कितना आएगा, या फिर पानी ऊपर से ओवर टॉप ऊपर से अंदर गिर सकता है या नहीं गिर सकता, सॉइल जो नीचे प्रेजेंट है, जो भी स्ट्रेटा प्रेजेंट है जहां पे भी आप बना रहे हैं, जो भी नीचे का बेड प्रेजेंट है वो कैसा है, मटेरियल अवेलेबल कैसा है, nature of velocity of water flow, मान लीजिए आप कोई रिवर के अंदर बना रहे हैं, कोई जहां पर वाटर बॉडी है, पानी मूव कर रहा है, तो उसका नेचर कैसा है वहां पर, उसके बारे में। अब इनके ऊपर आते हैं क्या क्या टाइप्स हो सकते हैं, कॉफर डैम बनाने के क्या तरीका हो सकता है। सबसे सिंपल, सबसे सिंपल, सबसे बेसिक क्या करो, पानी आप क्या कर दो, मिट्टी से बना सकते हो ऐसे, अर्दन मिट्टी से यूज करो, एक एम्बैंकमेंट ये एक टाइप का, इसे बोलते हैं डाइक बोल देते हैं। डाइक्स क्या होती है, एक टाइप की एम्बैंकमेंट है। एम्बैंकमेंट मतलब बॉर्डर बना दी, मिट्टी से आपने ऐसे बॉर्डर बना दी। अब मिट्टी है तो जाहिर सी बात है अगर पानी आएगा इसके कांटेक्ट में तो वो इसको इरोड कर देगी, इरोजन कर देगी, इसको घोल के ले जाएगी अगर पानी इसके कांटेक्ट में आया। उससे बचाने के लिए आप इसको क्या यूज कर सकते हो, यहाँ पे इससे बचाने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो, <clears throat> इससे बचाने के लिए आप इसे बोलते हैं रिप रैप रॉक। क्या बोलते हैं हम इसे, रिप रैप रॉक का इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे कि ये जो वाटर आएगा वो वाटर इसको एकदम से इरोड नहीं करेगा, खराब नहीं करेगा। अगर यहाँ पे आप वाटर जो है वो पहले कुछ प्रेजेंट है या बाद में भी आ सकता है तो, तो सिंपल डाइक्स का आप यूज कर सकते हो जब आपको मान लीजिए कोई ऐसा स्ट्रक्चर बनाना है जहां पर ये सूटेबल है, इतना ही वाटर अगर प्रेजेंट है यहाँ पर। छोटी ड्यूरेशन के लिए आपको यूज करना है, particularly to make more stable coffer dam behind them, इसलिए भी यूज कर सकते हो कि आपने कुछ पानी से यहाँ प्रोटेक्ट किया और उसके बाद आगे आप कॉफर डैम कंस्ट्रक्ट कर रहे हो तो ज्यादा पानी को ये रोक दे रहा है, फिर आपका कॉफर डैम जो है वो बाकी और पानी को ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है, तो इसलिए भी इस तरीके से भी आप इनको यूज कर सकते हो। अर्दन डाइक्स जो होते हैं, मिट्टी से डाइक्स की बात करें तो किस किस से बना सकते हैं, ये जो डाइक बना सकते हैं, एक बाउंड्री बना देते हैं आप पानी के आसपास, ऐसे जो आपने यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है ये बाउंड्री आपने बना दी। डाइक्स जो बना दी मिट्टी से बना दो, मिट्टी से बनाओगे तो इसे अर्दन डाइक्स आप बोल देते हो या फिर अर्दन कॉफर डैम आप इसको बोल देते हो। इसके जो टॉप की विड्थ है, जो ऊपर वाली विड्थ होती है वो एक मीटर होनी चाहिए। फ्री बोर्ड यानी कि पानी का जो लेवल रहेगा वो इसकी टॉप मोस्ट हाइट से, इसकी टॉप मोस्ट हाइट से कम से कम, फ्री बोर्ड मतलब टॉप मोस्ट हाइट जो है वहां से एक मीटर कम से कम ये सूखा रहे, पूरा ना भर जाए, ऐसा ना है पानी यहां तक भर गया, वो एक मीटर का कम से कम ऊपर जो है वो फ्री बोर्ड आपके पास रहना चाहिए। जहां पे भी कम डेप्थ होती है वहां पे आप यूज कर सकते हो, क्योंकि मिट्टी का यूज आप कितना ही कर सकते हो। तो जहां पे भी शैलो डेप्थ होती है 1.2 मीटर से 1.5, वहां पे आप यूज कर सकते हो। Rip rack, rip rap rock जो होती है उसका आप यूज कर सकते हो। उसके बाद आती है दोस्तों रॉक डाइक्स, पूरी की पूरी रॉक से ही बना रहे हैं आप या रॉक से जो आप कॉफर डैम बना रहे हो, इसके लिए डेप्थ थोड़ी सी बढ़ जाएगी क्योंकि रॉक जो है उनकी स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, तो वो तीन मीटर तक की डेप्थ पे आप यूज कर सकते हो। नुकसान क्या है, रॉक जो है, रॉक खुद तो इम्परवियस हो सकती है, एक इकलौते रॉक के पार्टिकल के थ्रू तो पानी पास नहीं करेगा, लेकिन जब रॉक्स अगर रखी हुई है तो इनके बीच में जो गैप होता है उनके थ्रू पानी जो है वो निकल जाता है। तो ये बस ये इसका डिसएडवांटेज रहता है रॉक्स का कि ये इम्परवियस होते हैं, यहाँ पर इम्परवियस नहीं होती है। पार्टिकल खुद तो रॉक का खुद का पार्टिकल तो इम्परवियस हो सकता है, लेकिन इसके अंदर कनेक्टेड यहाँ पर वॉइड्स होंगे, रास्ते बन जाएंगे, चैनल्स बन जाएंगे जिनके थ्रू पानी जो है वो ट्रेवल कर सकता है। तो रॉक डाइक्स का ये डिसएडवांटेजेस हैं। इसमें आप क्या यूज कर सकते हो, शीट पाइल का यूज करोगे। शीट पाइल आपके पास ऐसी पाइल्स आप यूज करोगे शीट्स की तरह तरीके से आप कह लीजिए कि वो पूरा का पूरा प्रिवेंट करेगी वाटर उनके थ्रू फ्लो ना हो पाए।
उसके बाद मिट्टी से भरे हुए बैग, सैंड बैग आप यूज कर सकते हो, जिनके थ्रू आप ऐसे बॉर्डर बना सकते हो, पानी अंदर ना आए। यहाँ पर सैंड बैग डाइक्स जो हैं वो हो सकते हैं। सैंड और क्ले का मिक्सचर आप यूज करेंगे, एक वेल ग्रेडेड कॉम्बिनेशन मिल जाएगा, जिनके थ्रू आप सारा, सारे वॉइड जो हैं वो ब्लॉक हो जाएं, पानी इनके थ्रू ना पास करे, तो सैंड बैग डाइक्स जो हैं इनका भी आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि इनके थ्रू और इनकी स्ट्रेंथ बढ़ाओ तो आप उसमें हल्की फुल्की सीमेंट भी ऐड कर दो, तो वो क्या कर देगा, और ज़्यादा उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर देगा यहाँ पर, और उनकी मतलब कोहेजन जो है कोहेसिव हो जाएगा, वो आपस में चिपक जाएंगे यहाँ पर। वॉइड्स ऑफ सैंड बैग्स में एक्सीड 40%, क्योंकि अब इनमें खुद में एक सैंड बैग को तो आपने अच्छे से बना दिया, पहले सिर्फ सैंड यूज की, फिर उसमें आपने उसने क्ले भी यूज कर ली, तो जिससे उसकी जो वॉइड्स हैं वो और ब्लॉक हो गए, फिर आपने सीमेंट भी यूज कर ली तो और ब्लॉक हो गए। लेकिन एक सैंड बैग को रखा, दूसरा रखा, तीसरा रखा, तो इनके बीच में तो गैप बहुत ज्यादा हो जाएगा ना, इनके बीच का जो गैप है वो ज्यादा नुकसान कर जाएगा। यहाँ पे इन बैग्स के बीच में जो गैप है यहाँ पर, तो वो वॉइड रेशो जो है वो थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, इसीलिए ध्यान से उनको रखा जाता है प्रॉपरली कि ये गैप कम से कम बने, वॉइड्स ये जो हैं वो कम से कम बने। आगे बढ़े, पीडीएफ पीड़ित इंसान परेशान ना हो, पीडीएफ मिल जाएगी दोस्त, कल की पीडीएफ जो है आज की पीडीएफ दोनों मिल जाएगी। अभी पढ़ने पे ध्यान दे लो, अभी ध्यान तो हमारा है पीडीएफ में, पीडीएफ कहाँ मिलेगी, ये पीडीएफ में मिल जाएगा नहीं मिल जाएगा, ये मिल जाएगा नहीं मिल जाएगा, ये चीज़ें समझने वाली हैं। पहले अगर आप इनको समझ लेंगे पीडीएफ तो आपको मिल जाएगी, एक दिन ना तो दूसरे दिन मिल जाएगी, नेक्स्ट डे मिल जाएगी। पढ़ाई पे ध्यान दिया करें ना पढ़ाई के टाइम, बाकी सारी चीज़ें पीडीएफ कहाँ मिलेगी कैसे मिलेगी ये तो आप टेलीग्राम पे और बाद में आप देख ही सकते हैं। आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पे Sandeep Jyani, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। जब पहला सेशन शुरू हुआ था तो अब पता नहीं आपने देखा नहीं देखा, कितनी बार चिल्ला चिल्ला के बोला ये लिंक सेव कर लो, जो लिंक नीचे गिवन है वहाँ उस लिंक के ऊपर आपको गूगल ड्राइव के लिंक पे मिल जाएगी। राजन सर डेली पिन कर देते हैं, वो मिल जाएगी आपको। तो एक बार लिंक सेव करके उस फोल्डर को अपने गूगल ड्राइव में ऐड कर लो। जैसे ही उस लिंक को ओपन करोगे तो वहाँ पे आ जाएगा add this folder to my drive, drive में ऐड कर लो। तो मैं उसी फोल्डर के अंदर जो है वो अपलोड करता रहूँगा, तो वो आपके पास इंस्टेंटली आपको मिलती जाएंगी। टेलीग्राम पे आप एक्टिव हैं तो टेलीग्राम पे बढ़िया है, इंस्टेंटली आपको वहाँ पर मिल जाएंगी।
क्या इन सबसे वाटर रुक सकता है क्या? और क्या कर रहे हैं ये, पानी रोकने के लिए ही तो बात कर रहे हैं। अब 100% तो करेंगे ही नहीं, पहले ही बोल दिया कि 100% तो पॉसिबल भी नहीं है और 100% हमें करवाना भी नहीं है। इतना हो जाए कि हाँ काम करने लायक जो है एक वो वैसी सिचुएशन, वैसा एनवायरनमेंट मिल जाए, उतना चाहिए हमें। ये थोड़ी ना है कि हाँ बिल्कुल एक बूंद भी पानी की ना आ जाए, ऐसा इतना एब्सोल्यूट वाटर टाइटनेस भी नहीं चाहिए होती है हमें। तो इतना काम हमें करना है। अरे आ जाएगा, एक, एक दो दोस्त हैं गिने चुने, उन्हें डेली पूछना है, डेली पीडीएफ पीडीएफ पीडीएफ। एक तो इतना बड़ा पैराग्राफ और उसमें क्या लिखा है, सिर्फ PDF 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 PDF, मतलब पता नहीं क्या। ठीक है दोस्त मिल जाएगी पीडीएफ यार, आप तो एकदम ऐसे ही हो जाते हो senti. Single wall coffer dam, अभी एक्चुअली सिचुएशन ऐसी चल रही है कि दोस्त वोस्त जो हैं उनके फैमिली में थोड़ा सा क्रिटिकल सिचुएशन है, कोविड चल रहा है सब कुछ, तो कल बाहर जो है उन, उन्हीं की हेल्प वेल्प करवानी थी, इसी चक्कर में पीडीएफ जो है वो नहीं हो पाई, कल प्लस की क्लास भी नहीं हो पाई। सिंगल वॉल कॉफर डैम्स की बात करते हैं। सिंगल वॉल कॉफर डैम जो है इसमें आपके पास यहाँ पे एक सिंगल लेयर रहेगी प्रोटेक्शन की, बस साधारण भाषा में सिंपल लैंग्वेज में इतना समझ लीजिए ये रहेगा। यहाँ पर वर्किंग एरिया अगर कम होता है आपके पास तो एक लेयर ऑफ प्रोटेक्शन ही आप यूज कर रहे हैं यहाँ पर। When working area is small and small area is to be include, steel का यूज कर लो, वुड का यूज कर लो आप, और उसको आप यूज कर सकते हो। शीट पाइल्स, शीट्स आप यूज कर लो जिनसे कि आप क्या कर सकते हो, वाटर को आने से प्रिवेंट कर सकते हो। डबल वॉल वाले आ जाते हैं, दो दो वॉल आप प्रोवाइड कर रहे हैं यहाँ पर, तो वो क्या करेगा, और ज़्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर देगा, और ज़्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइडेड रहेगी, वाटर टाइटनेस जो है वो थोड़ी सी और बढ़ जाएगी यहाँ पर। तो ऐसे केस में आप क्या यूज कर रहे हैं, दो दो <clears throat> डबल डबल आप यूज कर रहे हो, इनमें आपने शीट का भी यूज कर लिया, गाइडिंग पाइल्स यूज कर रहे हो, बीच में आपने इनके पडल भी फिल कर देते हैं, तो इनसे क्या हो जाता है, और ज्यादा वाटर टाइटनेस आपको यहाँ पर मिल जाती है। नेक्स्ट उसके बाद आता है दोस्तों cellular coffer dam. Cellular shape के अंदर होंगे, ये स्टील से बने हुए होते हैं, स्टील की शीट से, जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, स्टील शीट से बने हुए होंगे और सेल्यूलर है। आसपास इनके आपको वाटर दिखाई दे रहा है, बीच में इनके यहाँ पे आर्क्स प्रेजेंट, प्रेजेंट होती है इनको कनेक्ट करने के लिए यहाँ पर। तो एक सेल, दूसरा सेल, बीच में सेल, तो इनको आप टॉप से देखेंगे तो सेल वाली शेप है, लेकिन यहाँ पे आर्क से ये कनेक्टेड रहते हैं, तो ऐसे आर्क शेप के अंदर ये आपके पास रहेंगे। These are made up of steel sheet piles used for underwatering large areas. Diaphragm cells or cellular shell are used. These type of coffer dam require more material than previous, but it has advantages. Material बहुत ज़्यादा चाहिए इनको बनाने के लिए, लेकिन वाटर टाइटनेस जो है वो भी आपको उतनी अच्छी मिल जाती है।
फिर आता है दोस्तों रॉक फिल्ड या फिर crib coffer dam. Crib coffer dam के अंदर क्या होता है कि लकड़ी का यूज करके टिम्बर का आप यूज कर लेते हैं और टिम्बर की ऐसी क्रिब बना देते हैं जैसी आपको ये दिखाई दे रही है। इनके बीच में आपने क्या रॉक फिल कर दी, क्रिब बना के एक सपोर्ट बना दिया आपने और उसके बीच में रॉक फिल कर दो, आपने रॉक्स फिल कर दी उसमें, तो अब इसको आप यूज कर सकते हो इस तरीके से। तो रॉक फिल की हुई क्रिब, क्रिब आप किससे बना रहे हो, ये जो क्रिब बना रहे हो या आप ये कह लीजिए कि ये जो जाल बना रहे हो, एक तरीके से आप जो जो बच्चों के लिए वो यूज करते हैं वो भी क्रिब भी बोलते हैं शायद उसको, जो उनको झूले वूले देने के लिए जो यूज करते हो आप, तो वो क्रिब होता है या ऐसा सही कुछ वर्ड होता है उससे रिलेटेड, चलो जो भी होता है। आपने यहाँ पे वुड यूज किया, वुड की इस तरीके से क्रिब बना ली और वो क्रिब जो है ऐसे क्रिब बना के उसके बीच में आपने रॉक्स फिल कर दिए यहाँ पर। तो अब ये पूरा का पूरा क्या काम कर रहा है, एक दीवार की तरह बिहेव कर रहा है यहाँ पर। तो these pockets are formed and filled with rocks और ग्रेवल। टिम्बर यूज जो है वो रफ लॉग यूज करते हैं, इतना एकदम आपको परफेक्ट वाला टिम्बर नहीं यूज करना है यहाँ पर। और इनको आप इस्तेमाल कर सकते हो, ये लोड को भी अच्छे खासे लोड जो आ रहा है साइड से ऐसे जो आ रही है करंट्स, वो भी आप यूज कर सकते हो। ट्रेमी तो अलग है, कॉफर डैम क्या कर रहा है, कॉफर डैम वाटर को प्रिवेंट कर रहा है, कोई एक ऐसा एरिया प्रोवाइड करके दे रहा है पानी के बीच में आपको जहां पे पानी नहीं है, कॉफर डैम ये काम कर रहा है। ट्रेमी पानी के अंदर ही चलेगी। ट्रेमी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पानी है, ट्रेमी के अंदर ये वाटर, यहाँ पे ये वाटर प्रेजेंट था, यहाँ पे एक हार्ड बेड है, रॉक प्रेजेंट है जहां से आप कंस्ट्रक्शन करेंगे। तो ट्रेमी तो आपने इस तरीके से यहाँ पे लेके गए और यहाँ पे कंक्रीट जो है वो आपने फिल करते गए, कंक्रीट फिल होती गई, अंडर वाटर कंक्रीटिंग हम करते हुए जा रहे हैं। तो tremie is a different thing. Coffer dam तो क्या है, आपके पास हर जगह पानी पानी है, इसके बीच में आपने एक ऐसा एरिया बनाया जिसको आप ड्राई कर रहे हैं, यहाँ पे आप बाद में कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। चलो आगे बात करते हैं, कंक्रीट से बना सकते हैं। कंक्रीट जो है उसके बने हुए already pre casted readymade material जो कंक्रीट के आप ब्लॉक्स यूज कर सकते हैं, जिनसे कि आप क्या यूज कर रहे हैं, ब्लॉक बना लो या फिर उनकी आरसीसी की शीट्स बना ली, एक तरीके से आपने शीट बना ली, आप उनके उनको आप लगाते रहो। जैसे आप देखते हैं ना जनरली रोड के ऊपर कंक्रीट के बैरियर्स लगे रखे होते हैं बहुत सारी जगह, तो वैसे ही आप शीट यूज कर लो कंक्रीट की और उनसे आप क्या कर सकते हो, पानी को प्रिवेंट कर दो। लेकिन ये महंगे होते हैं, डिसएडवांटेज जो इसका क्या है सिर्फ और सिर्फ कि ये कॉस्टली बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा ही महंगे पड़ते हैं। फिर सस्पेंडेड या मूवेबल ऐसा मटेरियल जो है जिसको आराम से आप तैरा के ले जा सकते हो, फ्लोट करके मूव करवा सकते हो उसको इजीली, तो इसे आप क्या कहते हो, मूवेबल या फिर सस्पेंडेड फॉर्म में है, ये बस ऐसे ही तैर रहे हैं, तो इस फॉर्म में आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हो इनको। तो ये आपके पास हो जाते हैं सस्पेंडेड या फिर मूवेबल कॉफर डैम्स।
लीकेज अगर प्रिवेंट करना है तो कैसे करेंगे? आपने डैम बना लिए, अलग अलग टाइप के डैम हमने पढ़ लिए, कॉफर डैम, इनमें अगर लीकेज आ जाता है, पानी फिर भी आए जा रहा है, तो उसको आप कैसे प्रिवेंट कर सकते हो? तो पहला तो ये है कि पानी जैसे आया उसको पंप आउट करते रहो, अगर कंटिन्यूअसली आ रहा है उसको पंप आउट करते रहो। यहाँ पर क्ले का यूज कर लो, ऐश का यूज कर लो। ऐश मतलब जो राख होती है, जली को आग कहते हैं, भुजी को राख कहते हैं, वो वाली जो राख होती है ऐश, उसका यूज कर सकते हो, सैंड का यूज कर सकते हो। इनको आप जहां जहां पर पानी, जहां जहां पर पानी आ रहा था उससे आप क्या कर लो, उसको यूज कर लो। बहुत ही ज्यादा लीकेज अगर हो रहा है तो आप क्या कर सकते हो, टारपोलिन जो है, टारपोलिन का आप यूज कर सकते हो। कैनवास जो आपके पास होता है, हार्ड शीट जो होती है, उसके ऊपर क्या लगा हुआ होता है, टार लगा हुआ होता है, तो उसको आप यूज कर सकते हो, जिससे वो प्रिवेंट हो जाएगा, पानी उसके थ्रू पास नहीं होगा। और अगर कुछ है कोई सूटेबल जो भी उसके अंदर, अगर मान लीजिए कोई कंस्ट्रक्शन के अंदर ही कोई दिक्कत है, उसको तो आप रिपेयर कर ही सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आ जाती है दोस्तों हमारे इस टॉपिक के अंदर, जिसे हम कहते हैं कि कॉफर डैम। इसमें हम प्रिवेंट कर रहे हैं कि पानी आए ही ना, और Dewatering था जिसमें पानी अगर आ चुका है ट्रेंच में उसको कैसे हटाएंगे। ठीक है, तो चलिए, तो अभी इसके बारे में, कॉफर डैम के बारे में या जो सब स्ट्रक्चर से रिलेटेड स्ट्रक्चर थे, इनमें आज के लिए इतना ही। कल थोड़ा सा कुछ और बचा है वो पढ़ेंगे, और उसके बाद हम बात करेंगे सुपर स्ट्रक्चर के कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे। ग्राउंड लेवल से ऊपर के जो कंस्ट्रक्शन होते हैं उनमें क्या-क्या चीजें यूज करते हैं हम building construction point of view से, उसके बारे में दोस्तों बात करेंगे। तो मिलते हैं अगले सेशन में। और नेक्स्ट सेशन हमारा वैसे तो 12 बजे सर्वेइंग का है, जो प्लस प्लेटफॉर्म पे चल रहा है, जो सब्सक्रिप्शन मॉडल में, जिसमें सर्वेइंग पढ़ रहे हैं हम। और उसके बाद शाम को 8 बजे जो अभी आज चीज़ें जो हमने पढ़ी है उन्हीं से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे आज, या जो कल हमने पढ़ी थी उनसे रिलेटेड। और उसके बाद 9 बजे 10 बजे हमारा वाईफाई स्टडी मेन चैनल के ऊपर जो है स्टील डिजाइन के कन्वेंशनल क्वेश्चन, मेंस वाले क्वेश्चन कर रहे हैं हम। हर सैटरडे सुबह 9 बजे हमारा लाइव टेस्ट होता है, जिसमें हम कंप्लीट Civil Engineering का टेस्ट कंडक्ट करते हैं। तो आप तैयारी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं आप वहाँ पे। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू सो मच, और मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और अगर आपको अच्छा लगती है ये क्लासेस तो आप लाइक कर सकते हैं, कमेंट करके आप अपने वैल्यूएबल फीडबैक्स और जो भी आपके इनपुट है, जो आपको अच्छा लगता है, जो आप चाहते हैं कि और बेहतर हो सकता है, या जो भी आपके ब्रिलियंट आइडियाज़ हैं वो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। They will always be very useful, valuable to us. Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।